वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट बहुत ही ज़रूरी और बहुत ही तगड़ा वीडियो है ये। 260 एमसीक्यू है यूपी जनगणना, भारत की जनगणना, ठीक है। इससे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल बन सकते हैं R O A R O के U P P C S में वही लिए गए हैं, ठीक है। तो अच्छे से इस वीडियो को आपको अटेम्प्ट करना है सारे क्वेश्चन को। और एक चीज़, इससे पहले मैंने यूपी का सेंसस का वीडियो दे चुका हूँ, नहीं देखा है देख लीजिए। इंडिया का सेंसस का वीडियो मिल चुका है, नहीं देखा देख लीजिए। खनिज जो इंपॉर्टेंट डाटा है वो एग्रीकल्चर इंपॉर्टेंट डाटा, ये चारों को अच्छे से देख लो, इससे 10 से 12 क्वेश्चन आते हैं समझ लो अच्छे से, ठीक है। तो सब कवर करे गए हैं। चलो UP PCS latest news को टेलीग्राम पे अभी सब्सक्राइब करो, फ्री है एकदम, नहीं कराया अगर तो, ठीक है, हर एक अपडेट के लिए। चलिए तो सबसे पहले उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों में से एक सेकंड जूम करने दो मुझे, ठीक है। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों पर विचार कीजिए, जनसंख्या के आधार पर उन्हें अवरोही क्रम मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट करना है कि इसकी पॉपुलेशन ज़्यादा है, फिर कम है, फिर कम है, फिर सबसे कम, ऐसे, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों देखिए, गाज़ियाबाद, कानपुर, आगरा, लखनऊ, इसमें से सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेशन है नंबर एक पे तो कानपुर आ जाएगा, पहली बात। फिर बाद में आएगा लखनऊ दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे गाज़ियाबाद आएगा, चौथे नंबर पे आपका आगरा आ जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। दो चार एक तीन, अच्छे से इसको याद रखना, ठीक है। और भारत में मतलब उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ पे है? इलाहाबाद, प्रयागराज, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या सबसे अधिक है? लो आ गया क्वेश्चन, तो प्रयागराज की दोस्तों सबसे अधिक है, ठीक। सब इसमें कवर हो जाएगा, इसको अच्छे से अगर रट लिया तो आराम से हर एक क्वेश्चन सही होगा, ठीक है। लेटेस्ट ट्रेंड और पैटर्न के साथ ही इसको बनाया गया है। चलो, जनगणना 2011 के अनुमानों के अनुसार भारत में निम्न में से कौन सा सर्वाधिक जनसंख्या वाला घनत्व राज्य है? ठीक है, अब यहाँ भारत की बात कर रहा है, यूपी जनगणना की नहीं। तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व बिहार, एमपी, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश में किसकी है भैया मोस्ट पॉपुलर स्टेट? तो भैया इनमें से तो उत्तर प्रदेश ही है। जनसंख्या घनत्व नहीं, जनसंख्या पूछ रहा, माफ़ कीजिएगा। तो भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या किसकी भैया? उत्तर प्रदेश ही तो है नंबर एक पे, है ना। तो यूपी नंबर एक पे आता है पॉपुलेशन में, और अगर एरिया वाइज यूपी को पूछें तो वो चार नंबर पे आ जाएगा, ठीक है। चलिए, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में से कौन सा शहर मिलियन शहर नहीं है दोस्तों? मिलियन सिटी मतलब जहाँ 10 लाख लोग रहते हैं, जहाँ नगर निगम होता है, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन होता है। आगरा, प्रयागराज, मेरठ, मुरादाबाद, इनमें से कौन सा नहीं है? तो दोस्तों देखिए, मुरादाबाद जो है ये आपका मिलियन सिटी नहीं है, बाकी आगरा, प्रयागराज, मेरठ, कानपुर, उन्नाव, ये सब मिलियन सिटी आते हैं, ठीक है। चलिए, उत्तर प्रदेश के बारे में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है ये बताना है, ठीक है।
उत्तर प्रदेश सर्वाधिक जनसंख्या वाला एवं धीमे विकास करने वाला राज्य है। दोस्तों ये तो बात अब गलत साबित हो जाएगी, सर्वाधिक जनसंख्या तो है पर धीमे विकास तो अब नहीं, अब तो विकास बहुत तेज है। चलो, उत्तर प्रदेश के और संपूर्ण देश की प्रति व्यक्ति आय में विद्यमान अंतर घट रहा है, ठीक है ये भी। उत्तर प्रदेश में असिंचित क्षेत्र शुद्ध बोए जाने वाले क्षेत्र का लगभग 20 प्रतिशत है, मतलब जो नॉन इरिगेटेड एरिया उत्तर प्रदेश में वो 20 परसेंट है नेट सोन एरिया, ये भी सही है। पिछले दशक में उत्तर प्रदेश में साक्षरता दर में पूरे देश की तुलना में अधिक तेजी से वृद्धि हुई है, ये गलत है दोस्तों, ठीक है, ये गलत है। और देखिए दोस्तों यूपी का लिटरेसी रेट जो है वो 67.7 परसेंट है, वहीं इंडिया का लिटरेसी रेट 2011 की जनगणना के अनुसार चौहत्तर परसेंट के आसपास है, ठीक है, तो ये तो गलत हो जाएगा। चलिए छठे पे आते हैं, भारत के किस राज्य में अनुसूचित जातियों की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, ठीक है, अनुसूचित जनजाति सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाती है शेड्यूल कास्ट, तो उत्तर प्रदेश में हमारे, ठीक है, उत्तर प्रदेश में एससी सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। पिछले दो दशकों में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या में वृद्धि का कारण है क्या? बढ़ती साक्षरता की दर, स्वास्थ्य सुधार एवं बीमारियों पर नियंत्रण, सुधरती कृषि और तेजी से शहरीकरण, ठीक है। इनमें से क्या रीज़न है कि पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है लास्ट बीस सालों में, ठीक है, तो इसका कारण है दोस्तों ये health improvement and control of disease. देखो अगर हेल्थ सिस्टम अच्छा होगा तो फिर लोगों की जान कैसे ज़्यादा जाएगी, मतलब उनकी तबीयत पानी सब मस्त रहेगी ना, तो हेल्थ भी एक मेजर रोल प्ले करता है पॉपुलेशन इंक्रीज करने में, समझ रहे हो। पर ये पॉजिटिव है, ठीक है, ऐसा नहीं अब हेल्थ सेक्टर ही ख़राब हो जाएगा तो फिर तो दिक्कत और भी चीज़ों में आएगी। चलिए एट्थ देखते हैं, उत्तर प्रदेश का वह जनपद कौन सा है जहां अल्पसंख्यक समुदाय का सर्वाधिक केंद्रीकरण है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। कहाँ पे माइनॉरिटी सबसे ज़्यादा रहती है? बिजनौर, मुरादाबाद, लखनऊ या रामपुर, ठीक है। तो you will be shock to know that Rampur में क्या है दोस्तों, जहाँ अल्पसंख्यक समुदाय का सर्वाधिक केंद्रीकरण है, ठीक है, कंसंट्रेटेड सबसे ज़्यादा कम्युनिटी माइनॉरिटी रामपुर में ही है, ठीक है। चलिए नौ, उत्तर प्रदेश के संबंध में कितनों पर विचार करना है, कौन सा कथन सही है ये बताना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का भौगोलिक क्षेत्रफल दो लाख इकतालीस हज़ार वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, ये ऐसे ही डाटा याद रखना है, दो लाख इकतालीस हज़ार वर्ग किलोमीटर है यूपी का क्षेत्रफल, ठीक है। दूसरा कह रहा है यूपी का लिंगानुपात मतलब सेक्स रेशियो जो है वो 906 है, तो ये गलत है दोस्तों, 906 नहीं है, यूपी का सेक्स रेशियो 912 है, ठीक है, कितना है 912 है, ठीक है, ये याद रखिएगा आपको, इंपॉर्टेंट है ये। उत्तर प्रदेश में 16 राजस्व मंडल है, गलत है, 18 राजस्व मंडल है, कितने 18, तो ये दो स्टेटमेंट तो हो गई गलत। उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर 67.72 परसेंट है 2011 के अनुसार, तो ये बिल्कुल सही है, वन और फोर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस पे चलते हैं। निम्न कथनों को उक्त श्रेणी में ये बताना अभी कथन कारण, ठीक है, बता दिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। उत्तर प्रदेश के चारों आर्थिक क्षेत्रों में पश्चिमी उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात न्यूनतम है, तो पश्चिम लिंगानुपात मतलब पश्चिमी क्षेत्र में लिंगानुपात न्यूनतम है, ये ठीक है दोस्तों।
इसका जैसे आप ये समझ लो कि एग्जांपल नोएडा वगैरह में यहाँ पे कम है, जौनपुर में सबसे ज़्यादा है। इसका आर्थिक विकास एवं नगरीकरण उच्च स्तर का है, बिल्कुल दोस्तों। इसका आर्थिक विकास और नगरीकरण तो ज़्यादा है ना, देखो ना नोएडा वगैरह कितने डेवलप्ड है और लिंगानुपात यहाँ कम है, पर आर्थिक विकास और नगरीकरण होने के कारण थोड़ी इसका लिंगानुपात कम है ना, तो कारण इसको संतुष्ट नहीं करता है, पर अपने अपनी जगह ये दोनों सही है, यानी ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। ग्यारह देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार किसमें जनसंख्या सबसे कम थी दोस्तों? इंपॉर्टेंट है ये। तो सबसे कम जनसंख्या थी महोबा में, ठीक है। लोवेस्ट पॉपुलेशन यूपी में पूछेगा तो महोबा, हाईएस्ट पॉपुलेशन पूछेगा तो बताओगे प्रयागराज, ठीक है। चलो, उत्तर प्रदेश का सबसे घना बसा जिला कौन सा भैया? डेंस पॉपुलेटेड कौन सा एरिया जहाँ मक्खियों की तरह लोग भिन भिना रहे हैं? तो दोस्तों ऑब्वियसली कौन सा है? गाजियाबाद है, ठीक है। गाजियाबाद बहुत डेंसली पॉपुलेटेड एरिया है। जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश में प्रथम पाँच सबसे बड़े नगर, ले मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये याद कर लिया तो काफ़ी क्वेश्चन कवर हो जाएँगे, ठीक है। तो सबसे पहले जनसंख्या की दृष्टि से कानपुर, आगरा, वाराणसी, इलाहाबाद, लखनऊ में सबसे बड़ा कौन है भैया, ये बताना है। उत्तर प्रथम पाँच सबसे बड़े नगर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो कौन है भैया सबसे पहले? तो सबसे पहले तो देखिए कानपुर, लखनऊ, गाजियाबाद, आगरा, वाराणसी, ठीक है। इलाहाबाद की सबसे ज़्यादा है, पर वो इस पैटर्न में फिट नहीं बैठ रही, इसलिए ये गलत है। बाकी इन पैटर्न के हिसाब से कानपुर की ज़्यादा है, ठीक है, फिर लखनऊ की, फिर गाजियाबाद, फिर आगरा, फिर वाराणसी, ठीक है। प्रथम पाँच सबसे बड़े नगर है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। गत नब्बे वर्षों में उत्तर प्रदेश में अधिकतम जनसंख्या वृद्धि दर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट नाइन्टी ईयर्स में, मतलब ये 260 के 260 ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बार बार मुझे कहना पड़ रहा है तो इस चीज़ को समझिएगा, ठीक है। सारे इंपॉर्टेंट ही है, 260 मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। चलो, तो सबसे ज़्यादा लास्ट के नब्बे सालों में कब जनसंख्या वृद्धि दर हुई है दोस्तों, ये बताना है। तो ये हुई है दोस्तों दो सौ इक्यासी से इक्यानवे के टाइम सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन ग्रोथ इसी टाइम में हुई है, ठीक है, इक्यासी से इक्यानवे में, ठीक है। चलिए, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला साक्षरता दर क्या थी दोस्तों? 2011 में जो फीमेल एजुकेशन लिटरेसी रेट है वो क्या है? तो वो है दोस्तों 57.20 परसेंट, ठीक है, 57.20 परसेंट है। याद रखना डायरेक्ट है ये सत्तावन पॉइंट बीस आपको याद रखना पड़ेगा। और पूरे उत्तर प्रदेश का 67.7 परसेंट, ठीक है। चलिए सोलह देखते हैं। उत्तर प्रदेश में साक्षरता दर में वृद्धि 2001 से 2011 के बीच में कितनी हुई है? 2001 से दो हज़ार ग्यारह, क्योंकि इक्कीस में तो सेंसस ही नहीं अभी तक हो पाया है, जब आएगा तब देखा जाएगा। तो ये हुई है दोस्तों, कितनी हुई है? सोलह, पंद्रह, तेरह, तो इनमें से तो कोई नहीं है, पहली चीज़ ये समझिए। देखिए 2001 में 56 पॉइंट समथिंग थी, जो कि बाद में 67 हुई है ना, तो 11 परसेंट के आसपास की वृद्धि देखी गई है, ठीक है, 11 परसेंट के आसपास की। चलिए सत्रह देख लेते हैं। सत्रह क्या कह रहा है? निम्नलिखित जनपदों में से किसमें साक्षरता दर सबसे कम है? ठीक है, साक्षरता दर बुलंदशहर, श्रावस्ती, कुशीनगर या उन्नाव। तो इनमें से दोस्तों लिटरेसी रेट जो सबसे कम है वो श्रावस्ती की है, ठीक है, श्रावस्ती की सबसे कम लिटरेसी रेट हो जाएगी।
चलिए 2011 जनगणना के अनुसार निम्नलिखित जिलों को उनकी जनसंख्या के अनुसार अवरोही मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट करना है, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, आराम से बता सकते हो कैसे। देखो इन सब में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन अगर आपको पता हो किसकी होगी, प्रयागराज की। अगर ये पता हो तो आराम से देखो हो जाएगा। सिर्फ एक ही ऑप्शन है जिसमें चार बना हुआ है, ठीक है। तो प्रयागराज की सबसे ज़्यादा है, फिर कानपुर आ जाएगा, फिर दूसरे पे आगरा, तीसरे पे वाराणसी, ठीक है। इंपॉर्टेंट है याद रखना। और सबसे कम अगर पूछेगा तो क्या बताओगे, क्या ही दिक्कत है, आराम से बता दोगे, महोबा की है, ठीक है, महोबा। चलो, भारत की 2011 जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात कितना है, तो यह भी हमने ऊपर देखा ना, कितना है, 912। कितनी, 912। उत्तर प्रदेश में 2011 की जनगणना के अनुसार किस धर्म का लिंगानुपात सबसे कम है, लोवेस्ट सेक्स रेशियो यूपी में किस रिलीजन में देखा गया है, तो दोस्तों सिख में सबसे कम है, ठीक है। लोवेस्ट सेक्स रेशियो सिख धर्म में सबसे कम है, ठीक है। चलिए, 2011 की जनगणना के अनुसार मलिन बस्तियों की आबादी के मामले में उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? अगर स्लम पॉपुलेशन की बात कर लें पूरे वर्ल्ड मतलब पूरे इंडिया में, तो यूपी का नंबर लगता है दोस्तों चौथा, ठीक है। पहले पे तो आपको पता ही होगा महाराष्ट्र ही आता है हमेशा, ठीक है, तो चौथा हो जाएगा। चलिए, उत्तर प्रदेश में 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित जनपदों में स्लम आबादी का सही अवरोही क्रम क्या है, ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर क्या है स्लम पॉपुलेशन का, यूपी में पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए सबसे ज़्यादा स्लम मेरठ साइड में पाए जाते हैं, फिर आगरा, फिर कानपुर नगर, ठीक है। दो एक तीन ऐसे याद रख लेना, ये इंपॉर्टेंट है। मेरठ, ठीक है, आगरा, कानपुर नगर, सबसे ज़्यादा मेरठ में है, फिर आगरा, फिर कानपुर नगर। 2011 जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक साक्षरता दर वाले चार जिलों का सही अवरोही कम, ठीक है, लिटरेसी रेट ज़्यादा से कम, ये एवरेज में चलना है आपको, ठीक है, ज़्यादा से कम में। तो देखिए सबसे ज़्यादा अगर मैं एक चीज़ याद अगर पता हो आपको, इलीट क्लास कहाँ रहती है भैया, बहुत पढ़े लिखे, नोएडा साइड, गौतम बुद्ध नगर, ठीक है। तो गौतम बुद्ध नगर की सबसे ज़्यादा होती है, इनमें से सिर्फ यही दिख रहा है आपको पहले, तो ये हो गया गौतम बुद्ध नगर है, फिर कानपुर नगर है, फिर औरैया, इटावा, ठीक है। दो तो याद ही रखने पड़ेंगे कि गौतम बुद्ध नगर और औरैया, ठीक है, इस माफ़ कीजिएगा, गौतम बुद्ध नगर और कानपुर, गौतम बुद्ध नगर और कानपुर। और कानपुर में भी स्त्रियों की अगर पूछ लेगा तो सबसे ज़्यादा स्त्रियों की है यहाँ पे लिटरेसी। चलो चौबीस पे चलते हैं। उत्तर प्रदेश में वह जनपद जिसमें सबसे कम अनुसूचित जनजाति निवास करती है, सबसे कम एसटी लोग यूपी में भी अगर पूछ ले कहाँ पाए जाते हैं, तो बागपत में सबसे कम एसटी पॉपुलेशन है, ठीक है, बागपत हो जाएगा। 2025 देखते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षरता जिला, अभी बताया ना ऊपर, सबसे ज़्यादा लिटरेसी कहाँ है, गौतम बुद्ध नगर की, ये नंबर वन है। तो नंबर वन में पॉपुलेशन में कौन है, नंबर वन में लिटरेसी में कौन है, ये सब रटा होना चाहिए, गौतम बुद्ध नगर, ठीक है, गौतम बुद्ध नगर। चलिए छब्बीस पे चलते हैं। उत्तर प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, ठीक है, मतलब कौन सा कथन सही है ये बताना है, ठीक है। चलिए, तो जनगणना 2011 के अनुसार साक्षरता 67.72 परसेंट ये अभी देखा है, बिल्कुल सही है। पॉपुलेशन डेंसिटी यूपी की याद रखनी है आपको आठ सौ उनतीस है, कितनी, आठ सौ उनतीस है पॉपुलेशन डेंसिटी। सेक्स रेशियो 912 है, पॉपुलेशन डेंसिटी आठ सौ उनतीस है।
सर्वाधिक आबादी वाला जनपद शहर मेरठ है, ये गलत है, ये अभी बताया ना प्रयागराज है, यहाँ पे क्या होना चाहिए था, अलाहाब इलाहाबाद या प्रयागराज, ठीक है, यानी ये तो गलत हो गया। जनपद सीतापुर में सर्वाधिक अनुसूचित जाति की आबादी है, बिल्कुल सीतापुर में अनुसूचित जाति सबसे ज़्यादा रहती है, यानी एससी पॉपुलेशन, ठीक है। और एसटी पॉपुलेशन की बात करेगा तो बागपत हो जाएगा, एससी की बात करेगा तो सीतापुर हो जाएगा, ठीक है। मतलब एससी पॉपुलेशन अगर पूछे सबसे ज़्यादा कहाँ है तो सीतापुर में है, और एसटी पॉपुलेशन माफ़ कीजिएगा सबसे कम है बागपत में, सबसे कम है बागपत में, ठीक है। चलिए, यानी एक दो चार सही है, एक दो चार सही है, ये डाटा एज इट इज़ जबान पे रटा होना चाहिए। चलो सत्ताईस पे आ जाओ। 2011 जनगणना के आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम महिला साक्षरता दर है? तो सबसे कम महिला साक्षरता या लिटरेसी रेट जो है वो रामपुर में ही है, क्योंकि अभी ऊपर देखा था ना माइनॉरिटी बहुत ज़्यादा है तो वो लोग पढ़ने नहीं देती हैं भैया, अपनी घर की लड़कियों को नहीं पढ़ने देते हैं, ये कड़वा सच है, ठीक है। तो यहाँ पे साक्षरता दर कम है। चलिए उनतीस पे आ जाते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में निम्नतम लिंगानुपात कहाँ है भैया? तो लोवेस्ट सेक्स रेशियो आपको अगर देखने को मिलेगा दोस्तों तो वो गौतम बुद्ध नगर में, जहाँ बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे लोग रहते हैं, नोएडा वगैरह में, यहाँ पे सेक्स रेशियो बहुत कम है, क्योंकि कहते हैं सेक्स सिलेक्शन भी ये लोग कराते हैं ना, भ्रूण हत्या भी हो सकती है, बड़ा कारण। चलिए खैर, तीस, उत्तर प्रदेश में जनसंख्या का सर्वाधिक सांद्रण कहाँ पाया जाता है? मतलब हाईएस्ट कंसंट्रेशन ऑफ पॉपुलेशन कहाँ पे निवास करती है दोस्तों? तो ये करती है कानपुर जनपद में, बहुत हाईएस्ट कंसंट्रेशन, आराम से मानो उनतालीस लाख के आसपास यहाँ पे है जनसंख्या, ठीक है, हाँ उनतालीस लाख है, ठीक है। चलिए, तो सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन कानपुर में ही है। एरिया कम है ना, क्योंकि प्रयागराज में पॉपुलेशन ज़्यादा है पर एरिया भी ज़्यादा है, कानपुर में पॉपुलेशन तो ज़्यादा है पर एरिया कम है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात का विभेद सर्वाधिक रूप से घटा, कब सेक्स रेशियो में कमी देखी गई है यूपी में? तो ये देखी गई है उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर के बीच में, ठीक है, उन्नीस सौ इकसठ से इकसठ से इकहत्तर के बीच में सेक्स रेशियो में कमी आई। चलिए बत्तीस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला आबादी कुल आबादी का लगभग कितना है? टोटल फीमेल पॉपुलेशन जो उत्तर प्रदेश में वो कितनी है दोस्तों? तो ये है दोस्तों आपकी अड़तालीस परसेंट। कितनी? अड़तालीस परसेंट है। डाटा सिंपल है, ऐसे ही याद रखना है। महिला की आबादी का कुल आबादी का कितना है? अड़तालीस परसेंट। तैंतीस, उत्तर प्रदेश की कुल आबादी भारत की आबादी के कितने परसेंट है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी कि पूरे भारत की जो पॉपुलेशन है उसका कितने परसेंट सिर्फ यूपी में रहता है? सोलह पॉइंट चार परसेंट। डायरेक्ट डाटा है, ये पूछता है पेपर में, ठीक है, इसी तरह का पूछता है। सोलह पॉइंट चार परसेंट, ठीक है, सोलह पॉइंट चार परसेंट, सोलह पॉइंट चार परसेंट, सोलह पॉइंट चार परसेंट याद रखना पड़ेगा आपको। और साथ ही में अगर आपसे पूछ ले कि यूपी का एरिया जो है पूरे भारत का कितना परसेंट है, ये भी पूछ लेता है, तो वो भी याद रखना, सात पॉइंट तीस परसेंट, सात पॉइंट तीस परसेंट एरिया है पूरे भारत का और सोलह पॉइंट चार परसेंट पॉपुलेशन है पूरे भारत की, ठीक है।
चलिए, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर है तो अभी ऊपर देखी थी ना sixty seven point six eight percent, sixty seven point six eight percent, ठीक है। चलिए, जनगणना 2011 के अनुसार राज्य के सर्वाधिक और न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले कौन से हैं? सबसे ज़्यादा और सबसे कम। तो सबसे ज़्यादा अभी बताया इलाहाबाद और सबसे कम बताया महोबा। इलाहाबाद की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा, महोबा की पॉपुलेशन सबसे कम, ठीक है। चलिए, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जनपद कौन सा है? ठीक है, गाजियाबाद, कानपुर, लखनऊ, जौनपुर में से। तो दोस्तों कानपुर नगर इनमें से सबसे साक्षर है। गाजियाबाद की जगह गौतम बुद्ध नगर होता तो वो हो जाता, ठीक है। चलिए, तो गौतम बुद्ध नगर के बाद कानपुर आ जाता है। सैंतीस, 2011 जनगणना के अनुसार जनसंख्या के संबंध में उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला सबसे बड़ा है? तो अभी देखा यार कितनी बार तो ये आ चुका है, बार बार, प्रयागराज। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का वृद्धि प्रतिशत क्या है? मतलब कितने परसेंट रेट से पॉपुलेशन बढ़ी है? तो ये बढ़ी है बीस पॉइंट तेईस परसेंट, ठीक है। जनसंख्या वृद्धि दर क्या है उत्तर प्रदेश की? बीस पॉइंट तेईस परसेंट, बीस पॉइंट तेईस जनसंख्या वृद्धि दर, वृद्धि दर बीस पॉइंट तेईस, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के कुल कर्मकारों में कृषि कर्मकारों का योगदान कितना है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। कृषि कर्मकारों का योगदान है 59.3 परसेंट, fifty nine point three percent कृषि कर्मकारों का योगदान है सिर्फ। चलिए चालीस नंबर पे चलते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य में किस जनपद में लिंग अनुपात सबसे अधिक है दोस्तों? ठीक है, सेक्स रेशियो सबसे ज़्यादा कहाँ है? तो जौनपुर में सबसे ज़्यादा भैया, जौनपुर में, ठीक है, सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो है, मतलब लड़कियाँ ज़्यादा हैं या लड़के कम है, क्योंकि आप समझते हो इस्लाम में भ्रूण हत्या कराना भी पाप माना जाता है और ये लोग में एक परसेप्शन भी होता है आठ दस बच्चे करना, ठीक है, तो जौनपुर में।
चलिए इकतालीस देखते हैं। इकतालीस कह रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या कितनी है? तो उन्नीस अट्ठानवे बारह तीन सौ इकतालीस, उन्नीस अट्ठानवे बारह तीन सौ इकतालीस, मतलब उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख। अब तो जाके ये समझ लो पच्चीस करोड़ बन गई होगी। पच्चीस करोड़ में समझो ग्यारह लाख लोगों ने फॉर्म, उसमें से भी पोस्ट समझ लो कितनी है, आपको कितनी चाहिए। दोस्तों एक चीज़, पेपर जब आएगा ना तब अब बाई चांस कोई दिक्कत हुई तो आप यही सोचोगे यार थोड़ा सा और पढ़ लेता, थोड़ा सा फ़ोन कम चलाता, थोड़ी देर किताब खोल लेता, थोड़ी देर फालतू की चीज़ें ना करता तो आज मेरा भी सिलेक्शन हो जाता और आज ज़िंदगी कुछ और होती। एक बार ऑफिसर बन जाता तो लाइफ अलग ही हो जाती, ठीक है। तो बाद में पछताने से कोई फ़ायदा नहीं, इसलिए अभी जो आपकी रेगुलर की चीज़ें हैं ना जो ज़रूरी है सिर्फ वो करो। डिस्ट्रैक्शन से बचें यार प्लीज़, जो भी फालतू के डिस्ट्रैक्शन है उनसे बचें, ठीक है। और डिस्ट्रैक्शन आपको पता है, बच्चे नहीं हो आप, क्या है डिस्ट्रैक्शन कहाँ पे आपको अच्छे से पता है। चलिए बयालीस नंबर पे आते हैं दोस्तों। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से सर्वाधिक जनजाति संख्या वाला जनपद कौन है? दोस्तों सबसे ज़्यादा जनजाति जो पाई जाती है वो सोनभद्र हो जाएगा, ठीक है। सोनभद्र में सबसे ज़्यादा जनजातियाँ पाई जाती हैं। चलिए तैंतालीस देखते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की आबादी क्या थी? ठीक है, तो अभी बताया ना उन्नीस अट्ठानवे बारह तीन सौ इकतालीस, तो लगभग दो सौ मिलियन के आसपास, ठीक है, याद रखिएगा इसको। चलिए 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है? तो अभी बताया ना प्रयागराज की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है।
2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कितने प्रतिशत आबादी ग्रामीण क्षेत्र में रहती है? तो ये महत्वपूर्ण है दोस्तों। उत्तर प्रदेश में आज भी सत्तर पॉइंट तिहत्तर परसेंट लोग गाँव में रहते हैं। पूरे भारत में सबसे ज़्यादा पूछे गाँव में लोग कहाँ रहते हैं ग्रामीण एरिया में, तो यूपी में ही रहते हैं। का हाल बानी, समझ रहे हो, यूपी में सबसे ज़्यादा रहते हैं। चलिए छियालीस देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या घनत्व ललितपुर में है, पहली बात। सबसे कम जनसंख्या घनत्व कहाँ है? ललितपुर में। कितना है दोस्तों? अगर डायरेक्ट ये पूछे तो आप बताओगे तीन सौ बयालीस, ठीक है। और अगर पूछेगा सबसे कम किसका है तो आप बताओगे ललितपुर, कितना है? तीन सौ बयालीस, ठीक है। चलिए सैंतालीस, जनसंख्या के मामले में उत्तर प्रदेश भारत के कौन से नंबर पे आता है भैया? तो पता है आपको पहले नंबर पे आता है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व है? तो अभी बताया यार ये चीज़ तो मैंने, ललितपुर में, ठीक है। ललितपुर में सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी है तीन सौ बयालीस, ठीक है, अभी करा है ऊपर, ऐसे भी घुमा के पूछ सकता है आपसे, ठीक है। चलिए 2011 की जनगणना के आधार पर उत्तर प्रदेश राज्य की जनसंख्या घनत्व क्या है? तो पूरे यूपी की दोस्तों आठ सौ उनतीस है। पूरे यूपी की पॉपुलेशन डेंसिटी क्या है? आठ सौ उनतीस। सबसे कम है ललितपुर में तीन सौ बयालीस। चलिए दोस्तों इक्यावन देख लेते हैं। कह रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल नगरीय जनसंख्या में महानगरों की जनसंख्या का प्रतिशत कितना था दोस्तों? तो ये था दोस्तों बयालीस पॉइंट इकसठ प्रतिशत, बयालीस पॉइंट इकसठ प्रतिशत, ठीक है। फिफ्टी टू देख लेते हैं। भारत में श्रमिकों की अधिकतम संख्या कार्यरत है। In India maximum number of workers are employed in, सबसे ज़्यादा कहाँ पे काम करते हैं? तो ये करते हैं कपड़ा उद्योग या टेक्सटाइल इंडस्ट्री में, ठीक है। चलिए फिफ्टी थ्री, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में कितने मिलियन शहर हैं दोस्तों? तो भारत में दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार तिरपन मिलियन शहर हैं। कितने? तिरपन मिलियन सिटीज़ हैं, समझ रहे हो? तिरपन मिलियन शहर नहीं, तिरपन सिटीज़ हैं जो मिलियन सिटीज़ हैं, समझ रहे हो ये चीज़। चलिए भारत में शहरीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है ये बताना, ठीक है। चलिए 2011 की जनगणना के अनुसार देश की कुल शहरी जनसंख्या का 60 प्रतिशत से अधिक वर्ग एक शहरों में निवास करता है, ठीक है ये दोस्तों। देश में 2011 में मिलियन से अधिक आबादी वाले तिरपन शहर समूह थे, तो यह भी बताया मैंने ऊपर, बिल्कुल सही है। ये आप ये वाली स्टेटमेंट बहुत ज़रूरी है कि देश में तिरपन मिलियन सिटीज़ हैं, ठीक है। मिलियन सिटी समझ गए ना, एक मिलियन में दस लाख लोग होते हैं, यानी तिरपन शहर ऐसे हैं या दस लाख से ज़्यादा पॉपुलेशन, ठीक है। चलिए पचपन पे आ जाते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में सबसे कम लिंगानुपात है, ठीक है। ये पूरे भारत के टर्म में बात कर रहा है, भारत के कंटेक्स्ट में, सिर्फ यूपी के नहीं, ठीक है। तो ये दोस्तों हरियाणा है, ठीक है। हरियाणा में शहरी और ग्रामीण दोनों ही क्षेत्रों में सबसे कम लिंगानुपात है, ये इंपॉर्टेंट है और आपको ये पता होगा, ठीक है। चलिए फिफ्टी सिक्स पे आ जाते हैं। भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर कौन सा है? भारत का पूछ रहा है, यूपी का नहीं, ठीक है।
तो भारत का सबसे जनसंख्या वाला नगर है भैया मुंबई, पता होगा आपको भैया मुंबई। वर्ष 2011 के अनुमान के अनुसार विश्व की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत भारत में निवास करते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ज़्यादा फाइव स्टार क्वेश्चन है। पूरे वर्ल्ड का भारत में कितने प्रतिशत जनता रहती है? साढ़े सत्रह परसेंट, ठीक है, साढ़े सत्रह परसेंट। चलिए अट्ठावन, भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस शहर के जोड़े से सबसे अधिक जनसंख्या दर्ज की है दोस्तों? ठीक है, किस शहर के जोड़े ने? कलकत्ता दिल्ली, दिल्ली बैंगलोर, मुंबई कोलकाता या मुंबई दिल्ली, ठीक है, इनमें से किस पेयर ऑफ सिटीज़ में हाईएस्ट पॉपुलेशन की ग्रोथ देखी गई है दोस्तों? तो ये देखी गई है आपकी मुंबई और दिल्ली। दिल्ली की पॉपुलेशन डेंसिटी तो साढ़े ग्यारह हज़ार के आसपास, मतलब एक स्क्वायर किलोमीटर में साढ़े ग्यारह हज़ार लोग रहते हैं। वहीं अरुणाचल में समझ लो एक या दो है मात्र, ठीक है, चलो दस है अरुणाचल में, दस है, दस, दस, ठीक है। चलिए फिफ्टी नाइन आ जाते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक ग्रामीण जनसंख्या है? तो ये अभी हम लोगों ने ऊपर देखा था, है ना, कि उत्तर प्रदेश में भैया गाँव में सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं, सतहत्तर पॉइंट तीन के आसपास। भारत में जनसंख्या वृद्धि का प्रमुख कारण क्या है दोस्तों? ये आप पढ़िए पहले ऑप्शन, फिर इसका अनुमान लगाइए, ठीक है। सिंपल ये एनालिटिकल क्वेश्चन है, ठीक है। इसका आंसर ज़रा मुझे आप कमेंट में दीजिएगा, सिंपल है, एनालिटिकल है ये, ठीक है, इसमें कोई फैक्चुअल नहीं है। ज़रा आप मुझे इसका कमेंट प्लीज़, ये रिक्वेस्ट है, सब लोग इसका ज़रा जवाब दीजिए, ठीक है। अभी वीडियो को पॉज करके, इंपॉर्टेंट है, देखूँ मैं आपकी एनालिटिकल पावर एग्जाम की कैसी है, आप कैसे क्वेश्चन को अप्रोच करते हैं जो विदाउट डाटा वाला अगर आ जाए, ठीक है। फैक्चुअल की तो बात अलग है कि फैक्ट सेम है, पर ये फैक्ट नहीं है, ठीक है। बताइए, भारत में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किससे संबंधित है दोस्तों? तो भारत में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व औद्योगिक क्षेत्र, तटीय मैदान, निची पहाड़ियाँ, समथल स्थल आकृति वाले क्षेत्र, उपजाऊ मिट्टी और पानी की उपलब्धता। तो ऑब्वियसली दोस्तों ये भी देखिए लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन है, जहाँ पे इंडस्ट्रियल एरिया होगा वहीं पे सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, याद रखिएगा इसको। और यहाँ पे कई लोगों को ये भी लग सकता है कि यार plain topography, fertile area, availability of water, वो सब तो ठीक है, पर ये तो एग्रीकल्चर के लिए चलो ठीक है, पर एग्रीकल्चर में तो डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट भी होती है। डिस्गाइज मतलब एक ही खेत में पूरा परिवार लगा है। इंडस्ट्रियलाइजेशन में क्या आपने देखा होगा, हर जगह इंडस्ट्रियलाइजेशन जहाँ होगा वहाँ पे पॉपुलेशन माइग्रेट करती है, ठीक है। तो ये औद्योगिक क्षेत्र होगा इसका। ये ऑफिशियली आया हुआ क्वेश्चन है, आयोग ने इसको ए ही सही माना है, तो इसमें कई लोग डिस्प्यूट मत क्रिएट करिएगा कि डी होगा, ये आयोग का आंसर मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। चलिए बासठ देखते हैं, भारत में नियमित एवं वैज्ञानिक जनगणना किस वर्ष से प्रारंभ हुई है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जितना मैं कहूँ उतना ही कम है। तो नियमित मतलब रेगुलर सेंसस अट्ठारह सौ इक्यासी से चालू हुई है। और इसी में आपसे पूछ ले कि उस टाइम वॉइसरॉय कौन था दोस्तों, तो लॉर्ड रिपन, अगर आपको याद हो, ठीक है, लॉर्ड रिपन हो जाएगा, ठीक है। चलिए, भारत में प्रथम जनगणना किस वर्ष हुई थी? अगर प्रथम पूछेगा तो अट्ठारह सौ बहत्तर बताओगे, और अगर रेगुलर पूछेगा मतलब नियमित रूप से कब से प्रारंभ हुई, तो नियमित रूप से प्रारंभ हुई आपकी अट्ठारह सौ इक्यासी में, ठीक है। और अगर पहली पूछेगा तो आप बताओगे अट्ठारह सौ बहत्तर, ठीक है। और अट्ठारह सौ बहत्तर में कौन था गवर्नर जनरल? तो ये इस टाइम दोस्तों वॉइसराय था लॉर्ड मायो, ठीक है, मायो के शासनकाल में, मोए मोए, ठीक है। चलिए, ये दोनों क्वेश्चन बहुत अपने आप में ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ब्रिटिश काल में भारत में पहली जनगणना किसके कार्यकाल में हुई? तो ये लो आ गया यही क्वेश्चन दोबारा, तो वही बताई ना, अठारह सौ बहत्तर लॉर्ड मायो।
अठारह सौ बहत्तर लॉर्ड मायो। और रेगुलर नियमित रूप से चालू हुई अठारह सौ इक्यासी में, ठीक है, लॉर्ड रिपन के शासनकाल में। चलो पैंसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अभी कथन और कारण बताना है। भारत की जनगणना हर दस साल में की जाती है, बिल्कुल की जाती है। दस वर्षों की अवधि में भारत की जनसंख्या काफ़ी हद तक अपरिवर्तित रही है। नहीं तो इसका इससे कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है, ये वाला गलत है स्टेटमेंट, ए सही है, ठीक है। चलिए बच्चे बहुत शोर करते हैं। चलिए, भारत की जनगणना 2011 के आदर्श वाक्य के रूप में किसका उपयोग किया गया था? भैया 2011 में किया गया था, क्या याद होगा हमको, 2023 24 चालू होएगा, क्या करें। तो दोस्तों हमारी जनगणना हमारा भविष्य, our census our future, ठीक है। This was the motto at that time when the census has been prevail in 2011। Okay, चले 67 नंबर पे आते हैं दोस्तों। 2011 की जनगणना में जाति को शामिल करने के लिए मंजूरी देने वाले मंत्रियों के समूह के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? तो प्रणब मुखर्जी थे। कौन थे? प्रणब मुखर्जी, ठीक है। कि भैया कास्ट को भी इंक्लूड करिए इसी सेंसस में। कास्ट सेंसस अलग से नहीं हुआ था, जो अब बिहार वगैरह में कराने की बात चली है। भारत में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर सबसे कम कब रही है दोस्तों? तो 2001 से 2011 में सबसे कम दशकीय वृद्धि दर देखी गई है, ठीक है। जो डिकेडल ग्रोथ रेट है पॉपुलेशन की सबसे कम देखी गई है। निम्नलिखित में से किस जनगणना में दशकों में भारत ने संख्या में सबसे कम परिवर्तन देखा है दोस्तों? ठीक है, तो सबसे कम कब देखा अभी बताया आपको, 2001 से 2011, 2001 से 2011 में। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है ये बताना है, ठीक है। वृद्धि दर है, मतलब ये दशकीय जनसंख्या और ये वृद्धि दर है। सत्रह सौ इकहत्तर से इक्यासी में चौबीस पॉइंट छाछठ प्रतिशत, तो ये ठीक है। उन्नीस सौ इक्यासी से इक्यानवे में तेईस पॉइंट एट्टी सेवन परसेंट, ये भी सही है। नाइनटीन नाइन्टी वन से two thousand one twenty one point fifty four percent, ये भी सही है। दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह ये वाला आंकड़ा गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस टाइम जो ग्रोथ रेट थी वो थी सत्रह पॉइंट चौंसठ के आसपास, सत्रह पॉइंट चौंसठ परसेंट, और ये इन सब में सबसे कम थी, ठीक है। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है कि सब में सबसे कम दशकीय वृद्धि दर 2001 से 2011 में देखी गई है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सेवेंटी नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार 2001 से 11 की अवधि में देश में जनसंख्या वृद्धि प्रतिशत कितना था? तो ये लो आई बता दिया ना, सत्रह पॉइंट चौंसठ इसके आसपास यही दिख रहा है, ठीक है। तो ये सत्रह पॉइंट सत्तर हो गया। 2011 की जनगणना रिपोर्ट के अनुसार 2001 से 11 के बीच भारत की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी थी? कितनी बार पूछोगे भाई, बता तो दिया, सत्रह पॉइंट सात, ठीक है। चलिए, भारत में निम्नलिखित में से किस जनगणना वर्ष में जनसंख्या में सर्वाधिक प्रतिशत परिवर्तन दर्ज किया गया दोस्तों? ठीक है, फिर से पढ़िए इसको। तो ये दोस्तों उन्नीस सौ इकहत्तर में दर्ज किया गया था, उन्नीस पॉइंट सात के आसपास, ठीक है। तो आप इतना याद रखो, उन्नीस सौ इकहत्तर में काफ़ी हाईएस्ट परसेंटेज चेंज देखने को मिला था पॉपुलेशन में, ठीक है। चलिए चौहत्तर, भारत में जनसंख्या की दस की वृद्धि दर सर्वाधिक थी कब थी भैया दस की वृद्धि दर सबसे ज़्यादा? तो उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर, ठीक है, उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर। चलिए, जनसंख्या के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस वर्ष को महान विभाजक का वर्ष कहा गया है, जिसके बाद भारत की जनसंख्या में धीरे धीरे त्वरित वृद्धि दर्ज की गई है दोस्तों। ये इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट आपको याद रखनी उन्नीस सौ इक्यावन को ग्रेट डिवाइड बोला गया है, उन्नीस सौ इक्यावन वाले साल को, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यावन, महान विभाजक ग्रेट डिवाइड, ठीक है। चलिए 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य में ग्रामीण जनसंख्या का अनुपात सर्वाधिक रहा है दोस्तों? तो ग्रामीण जनसंख्या का अनुपात अनुपात की बात करेगा तो हिमाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा प्रोपोर्शन रहा है रूरल पॉपुलेशन का, ठीक है, हिमाचल प्रदेश। चलिए सत्तर देखते हैं। कह रहा भारत ने उन्नीस सौ इक्यावन की जनसंख्या अब भारत ने उन्नीस सौ इक्यावन से जनसंख्या की अभूतपूर्व वृद्धि का अनुभव किया है। India has experience phenomenal growth of population since 1951। Obviously दोस्तों 1951 में आप ये समझ लिए हम लोग थे 36 मिलियन, मतलब 360 मिलियन का मतलब है हम लोग 36 करोड़ के आसपास थे, ठीक है, 36 करोड़। और आज देख रहे हैं हम लोग कितने भाई बहन हैं। आज हम लोग पूरे देश में कम से कम 145 के ऊपर तो पहुँच ही चुके हैं हम लोग, 50 पहुँच गए होंगे मुझे लगता है, ठीक है। तो यानी ये स्टेटमेंट तो सही है। और उन्नीस सौ इक्यावन को भारत के जनसांख्यिकी इतिहास में जनसांख्यिकी विभाजन कहा जाता है, तो ये गलत है, अभी बताया ना 1921 को कहा जाता है ना ग्रेट डिवाइड, तो यानी इसका ए सत्य है, आर गलत हो जाएगा, ठीक है। 78 देख लेते हैं। भारत की जनसंख्या में सर्वाधिक औसत वार्षिक घातीय वृद्धि दर किस दशक में दर्ज की गई है? The highest average annual exponential growth rate in India's population has been recorded during the decade of, तो ये कब दर्ज की गई है? ये करी गई उन्नीस सौ इकहत्तर से इक्यासी में, ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर से इक्यासी में। चलिए निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन सा सही है ये बताना है। भारत में विश्व की जनसंख्या का 16% और पृथ्वी के क्षेत्रफल का 2.4% है, ठीक है दोस्तों, ये सही है। विश्व की जनसंख्या का 16% और पृथ्वी के क्षेत्रफल का 2.4%, 16 के मतलब साढ़े सत्रह परसेंट होता तो ज़्यादा बेहतर होता, पर ये स्टेटमेंट ठीक मानी जाएगी क्योंकि आसपास ही जा रहा है, पहली चीज़, ठीक है। चलिए दूसरा, भारत में विश्व की जनसंख्या का 24%, ये तो गलत है। भारत विश्व की जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर में भारत का 14 मिलियन और चीन का 18 मिलियन हिस्सा है, नहीं गलत है। विश्व की जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि में भारत का 18 मिलियन है और चीन का हिस्सा 10 मिलियन है, ये डाटा सही है। भारत का 18 मिलियन, चीन का 10 मिलियन, तो ठीक है 1 और 4 सही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा सही है ये बताना है, ठीक है, कौन सा सही है। भारत में विश्व जनसंख्या का साढ़े अट्ठारह प्रतिशत हिस्सा है। भारत में विश्व की जनसंख्या का साढ़े अट्ठारह प्रतिशत हिस्सा है, तो यह दोस्तों साढ़े अट्ठारह तो नहीं कह सकते पर सत्रह पॉइंट सात के आसपास कह सकते हैं, तो यही स्टेटमेंट सही मानी जाएगी क्योंकि भारत की जनसंख्या 121 करोड़ तो है नहीं। और 2001 से 2011 के दशक के दौरान जनसंख्या में 18.1 करोड़ की वृद्धि हुई है, ये भी गलत है। सर्वाधिक जनसंख्या करना तो दिल्ली में है, ये भी गलत है, मुंबई में है, ठीक है, यानी इसके हिसाब से आसपास यही है। पर दोस्तों आप इतना याद रखो सत्रह पॉइंट पाँच है कहीं, सत्रह पॉइंट सात है, वेरी करता रहता है, ऑप्शन के हिसाब से जो अप्रॉक्स हो वो पकड़ लेना, ठीक है।
चलो इक्यासी पे आते हैं। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत की जनसंख्या में महिलाओं का प्रतिशत कितना है भाई, ये बताओ कितनी महिलाएं हमारी जनसंख्या में? तो अड़तालीस पॉइंट छियालीस प्रतिशत है। कितनी है? Forty eight point forty six percent Bharat में महिलाओं का परसेंटेज है, forty eight point four six, forty eight point four six, ठीक है। चलिए एट्टी टू देखते हैं। भारत की जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है? एमपी, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, ठीक है। सबसे ज़्यादा आबादी वाला इनमें से तो कोई बताने की ज़रूरत ही नहीं, यूपी। 83 देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या नीचे दिए गए समूहों में से प्रत्येक देश की कुल जनसंख्या से अधिक है। हाँ, मतलब ये तो किससे अधिक है? यूपी की जनसंख्या। ये बढ़िया क्वेश्चन है। तो देखो दोस्तों, UK, Germany, Japan, Pakistan, UK, Germany, Japan, Pakistan, इन सबसे ज़्यादा हमारी पॉपुलेशन यूपी की मिलेगी आपको, ठीक है। चलिए ये 84 नंबर देखते हैं। कह रहा उत्तर प्रदेश की जनसंख्या से ज़्यादा है, अधिक है, ठीक है, मतलब यूपी की पॉपुलेशन से ज़्यादा इन देशों में से कौन होगा यूपी से ज़्यादा? तो यूपी की 2011 सेंसस के हिसाब से उन्नीस अट्ठानवे बारह तीन सौ इकतालीस है। तो किसकी ज़्यादा है? पहली बात तो बांग्लादेश की ज़्यादा है, ब्राज़ील की कम है हमसे, ठीक है, पाकिस्तान की भी ज़्यादा है, ब्राज़ील और इसकी कम है हमसे, ठीक है, यानी वन और थ्री हो जाएगा, ठीक है। चलिए पिचासी पे आ जाते हैं। निम्नलिखित देशों में से किस समूह की जनसंख्या उत्तर प्रदेश की जनसंख्या से कम है? तो अभी ऊपर कर लिया, आराम से बता सकते हो कि सर बांग्लादेश, पाकिस्तान और जापान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, जापान, जापान की तो पाँच सात करोड़ ही है, ठीक है, आसान ही है। छियासी पे आ जाते हैं। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में भारत की जनसंख्या का कितने प्रतिशत हिस्सा है? तो ये बताया ना सत्रह पॉइंट सात परसेंट, तो आसपास रहोगे आप। जब सत्रह दिया तो सत्रह चुनो। सत्तासी, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है? तो उत्तर प्रदेश, अभी करा था हम लोगों ने इसको। 88, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित राज्यों की, निम्नलिखित राज्यों को उनकी जनसंख्या के अनुसार अवरोही या डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट करना है। बहुत ज़्यादा आसान दोस्तों, कैसे? आपको ये पता है भाई महाराष्ट्र मतलब उत्तर प्रदेश की सबसे ज़्यादा है नंबर एक, और वो हमें दो जगह दिख रहा है, यानी ये दो ऑप्शन तो गलत हो गए। यूपी के बाद दोस्तों किसकी ज़्यादा होगी, अगर ये आप पता लगा लो तो आराम से सवाल सही हो जाएगा। तो यूपी के बाद जो दूसरे नंबर पे है वो है महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र यानी ये देखो बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है, यानी यूपी फिर महाराष्ट्र फिर आपका आएगा बिहार फिर आएगा आंध्र प्रदेश, ठीक है, यूपी महाराष्ट्र बिहार आंध्र प्रदेश। चलिए 89 क्या कह रहा है, फिर से वही बताना है, इन राज्यों में डिसेंडिंग ऑर्डर या अवरोही क्रम में देखना है, पॉपुलेशन को सेट करना है ज़्यादा से कम की तरफ। आंध्र प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल। तो अभी आपको बताया था देखो महाराष्ट्र की सबसे ज़्यादा है, यानी तीन इन दो ऑप्शन में दिख रहा है, ये दो ऑप्शन तो गलत हो गए। महाराष्ट्र के बाद किसकी ज़्यादा होगी, बिहार की हो जाएगी दूसरे नंबर पे, तो यानी ये मिला देखो बिहार दो पे, ऑप्शन सी हो गया, ठीक है, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, ठीक है, सी हो जाएगा इसका ऑप्शन।
भारत के सर्वाधिक जनसंख्या वाले चार राज्य, एक नंबर का देखो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल गया कि नहीं मिल गया, आराम से बता सकते हो कि सर यूपी की सबसे ज़्यादा है नंबर एक, फिर सर महाराष्ट्र आता है, फिर सर बिहार आता है, फिर सर पश्चिम बंगाल आता है। बस ये चार रख लो, काम बन जाएगा। यूपी, महाराष्ट्र, बिहार और आपका पश्चिम बंगाल, ठीक है। चलिए 2011 जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाले चार राज्यों का सही क्रम देखो अभी ऊपर बताया ना, मिला दो, मिला दो भैया, यूपी, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल तीसरे पे, यानी ये वाला ऑप्शन गलत है, बिहार तीसरे पे होना चाहिए, तो कहाँ है भैया बिहार, कहाँ दिख रहा है? देखो यूपी, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यूपी, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल, याद हो गया होगा अब तक तो। चलो बानवे, उत्तर प्रदेश के बाद देश के निम्नलिखित राज्यों में से किसकी जनसंख्या सबसे अधिक है? अरे भाई क्या एक नंबर सवाल आ रहे हैं, महाराष्ट्र हो जाएगा। अब मैं तीसरे पे पूछ लूँ तो आप बता दोगे बिहार, चौथे पे पूछ लूँ तो आप बता दोगे पश्चिम बंगाल, ठीक है। चलो 93 देख लेते हैं। भारत का निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा तथा क्षेत्रफल की दृष्टि से तीसरे स्थान पर है? तो दोस्तों एक नंबर सवाल, जनसंख्या की दृष्टि से हम करें, क्षेत्रफल की दृष्टि से तीसरा ना पता हो, पर जनसंख्या से तो दूसरा पता है, महाराष्ट्र है, ठीक है, तो महाराष्ट्र हो गया। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा दोस्तों कौन है? सबसे बड़ा राजस्थान है, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पे दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सबसे बड़ा है? एमपी है, ठीक है। उसके बाद महाराष्ट्र है, अपना फिर यूपी आ जाता है, ठीक है। चलिए चौरानवे देख लेते हैं। मिलियन नगरों से विहीन भारतीय राज्य है, ठीक है। ऐसा कौन सा स्टेट है जहाँ पे मिलियन सिटी ही नहीं है अभी तक? तो उड़ीसा है दोस्तों, Indian state devoid of a million city, ठीक है। उड़ीसा कोई मिलियन सिटी नहीं है यहाँ पे। चलिए पंचानवे, भारत की एक तिहाई से अधिक जनसंख्या किन राज्यों में केंद्रित है? एक तिहाई से ज़्यादा, यूपी, महाराष्ट्र, बिहार या यूपी, बिहार, आंध्रा या UP, Maharashtra, MP, UP, Tamil Nadu, Paschim Bengal. है ना लड्डू क्वेश्चन, आराम से बता दिया होगा। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा है? इंपॉर्टेंट है, इनमें से कौन सबसे छोटा है जनसंख्या की दृष्टि से? बिल्कुल उड़ीसा, यहाँ मिलियन सिटी तक नहीं है, ठीक है, उड़ीसा। चलिए सत्तानवे पे आ जाते हैं। नवीनतम जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसकी जनसंख्या सबसे कम है? महाराष्ट्र, कर्नाटका, बिहार, एमपी। है ना एकदम लड्डू क्वेश्चन, आराम से बता दोगे यार, सर कर्नाटक की सबसे कम है, ठीक है, कर्नाटक की सबसे कम है। चलो अट्ठानवे के में देखते हैं। देश में चार राज्यों की जनसंख्या का अवरोही क्रम, बार बार यही पूछ रहा है, ये आप बता दो दोस्त, बता दो भाई, बता देता हूँ, नहीं तो कहोगे सर बता ही दीजिए। चलो बता ही देता हूँ। देखो महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, ठीक है। महाराष्ट्र, फिर महाराष्ट्र आता है, वेस्ट बंगाल, एमपी, तमिलनाडु, ठीक है। महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, एमपी, तमिलनाडु। टॉप चार कौन कौन से हैं फिर से रिकॉल करा देता हूँ। यूपी है पहले नंबर पे, दूसरे पे महाराष्ट्र है, तीसरे पे आपका बिहार आ गया, चौथे पे वेस्ट बंगाल आ गया, ठीक है, याद रखना। उसके बाद पूछ लेगा तो एमपी बता दोगे। चलो निन्यानवे देख लेते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य ने जनसंख्या की सबसे कम दशकीय वृद्धि दर दर्ज की है? तो नागालैंड ने की है, ठीक है, नागालैंड ने।
सौ पे आते हैं। वर्ष 2001 से 2011 की अवधि में कुल जनसंख्या में सबसे कम प्रतिशत वृद्धि वाला राज्य कौन सा है? ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। लोवेस्ट परसेंटेज इंक्रीज किसका हुआ है 2001 से 2011 के बीच में? तो नागालैंड का, ठीक है, नागालैंड। चलिए 101 देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य ने 2011 की जनगणना में अपनी जनसंख्या में गिरावट दर्ज की है? ठीक है, नागालैंड, केरल, सिक्किम, मणिपुर। तो दोस्तों नागालैंड में गिरावट दर्ज हुई है, ठीक है। चलिए 102 निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य ने 2011 की भारतीय जनसंख्या गणना के अनुसार नकारात्मक जनसंख्या वृद्धि दर दर्ज की है? तो अभी ऊपर बताया यार ये मैंने आपको, कौन हो जाएगा इसमें? नागालैंड हो जाएगा। कौन हो जाएगा? नागालैंड, ठीक है। चलिए 103 देख लेते हैं। पिछले दो दशकों में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है, क्यों बढ़ रही है भैया? कारण क्या है? साक्षरता दर में वृद्धि, स्वास्थ्य में सुधार और रोगों का नियंत्रण, ये अभी बताया तो ऊपर यही है। 104 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों का अवरोही क्रम सेट करना है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया और प्रैक्टिस के लिए अच्छा है। यूपी में टॉप चार जिले जिनकी पॉपुलेशन घटते क्रम में, मतलब ज़्यादा से कम में चल रही है। तो इसकी बहुत आसान ट्रिक बच रही थी कि आपको पहला पता हो, इलाहाबाद की सबसे ज़्यादा होती है ना, तो इलाहाबाद हो गया नंबर एक पे, पहली बात। इलाहाबाद कहाँ गया? नंबर एक पे, बस, बाकी देखने की ज़रूरत ही नहीं। इलाहाबाद, मुरादाबाद, गाजियाबाद, लखनऊ, ठीक है। चलो 105 देख लेते हैं। भारत की जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार कौन सा कथन सही है? ठीक है, सबसे कम जनसंख्या लक्षद्वीप में पाई जाती है, क्या ये बात सही है दोस्तों? तो सबसे कम जनसंख्या लक्षद्वीप में, ये ठीक है। चंडीगढ़ का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है, ये स्टेटमेंट गलत है, महाराष्ट्र का सबसे अधिक है। अरुणाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है, ये ठीक है। दादरा और नागर हवेली में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर सबसे अधिक है, ये ठीक है दोस्तों, यानी ऑप्शन इसका वन थ्री फोर हो जाएगा, ठीक है, वन थ्री फोर हो जाएगा। एक सौ छः देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पे वही अभिकथन कारण बताना हमको, ठीक है, असर्शन रीजन वाला सवाल है। सबसे पहले केरल में जनसंख्या घनत्व बहुत अधिक है, क्योंकि केरल में साक्षरता की दर बहुत अधिक है दोस्तों। तो दोस्तों ऐसा ये इस कारण को संतुष्ट नहीं कर रहा। केरल में जनसंख्या घनत्व तो ज़्यादा है पर उसका कारण है वहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा है, एरिया कम है, ठीक है, तो ये ठीक है। लिटरेसी से पॉपुलेशन डेंसिटी का कोई मतलब नहीं पड़ता है, यानी दोनों सही है और ये उसका स्पष्टीकरण नहीं है, ठीक है। चलो 107 भारत में जनसंख्या घनत्व पे क्या असर पड़ रहा है? बढ़ रहा है, स्थिर है, कम हुआ है, या उन्नीस सौ इक्यावन के बाद पहले बढ़ा और फिर घटा, ठीक है। तो दोस्तों ऑब्वियसली एरिया तो हमारा बढ़ नहीं रहा, जनसंख्या बढ़ रही है। देखिए जब लैंड हमारे पास उतनी है और जनसंख्या बढ़ती जाए तो एरिया जो घनत्व होगा वो कम होता जाएगा। घनत्व का मतलब ये समझो आपका एक कमरा है, एक कमरे में पहले मम्मी पापा तीन बहनी, ठीक है, दो तीन लोग और एक कमरे में आठ लोग रहते थे। अब इतना बड़ा घर हो गया है, अधिकारी बन गया, समीक्षा अधिकारी, S D M, D S P, तो हर कमरे में एक एक लोग है, तो जनसंख्या घनत्व तो कम हो गया ना, ये कहने का मतलब है, ठीक है। चलो 108 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या का घनत्व था, तो दोस्तों भारत की जनसंख्या घनत्व क्या है? 2011 जनगणना के अनुसार तीन सौ बयासी, क्या है? तीन सौ बयासी, ठीक है।
चलिए, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में जनसंख्या का उच्चतम घनत्व दर्ज किया गया है? यूपी, बिहार, पंजाब, तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन आपको कहाँ देखने को मिलेगी? तो आपको देखने को मिलेगी बिहार में, ठीक है, बिहार में, ठीक है। चलिए 110, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है दोस्तों? ठीक है, तो ये हिमाचल, अरुणाचल तो पता ही होगा, अरुणाचल का 10 के आसपास है। चलो 111 नंबर पे आ जाते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? बिहार, केरल, यूपी, पश्चिम बंगाल में। तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है बिहार का। किसका है? बिहार का, ठीक है। चलिए 112 पे आते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व के संदर्भ में कौन सा सही है, अवरोही क्रम में बताना, ठीक है। तो अभी यार ये करा था हम लोगों ने, इसको आराम से आप बता सकते हो। तो देखिए सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी पश्चिम बंगाल, बिहार, फिर पश्चिम बंगाल, बिहार। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी अभी मैंने आपको बताया देश में बिहार में है, ठीक है, बिहार में आ जाएगी। तो उसके बाद पश्चिम बंगाल, केरल, फिर यूपी, ठीक है, यानी ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किसका जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल। तो ये बताया भाई बिहार का तो सबसे ज़्यादा है, बिहार का सबसे ज़्यादा है, यूपी का सबसे कम है, क्योंकि एरिया यूपी है, चौथे नंबर पे एरिया ज़्यादा है, पॉपुलेशन एरिया के हिसाब से ठीक ही है वहाँ पे, तो यूपी हो गया। चलिए दोस्तों अब देखते हैं 114 कह रहा भारत के बीमारू राज्यों में सर्वाधिक घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो पहले तो ये समझो बीमारू <laughs> राज्य कौन है भैया, बीमार है क्या? नहीं, ये टर्म था जो नाइनटीन एट्टीज़ के टाइम पे दिया गया था। किनको? बिहार, बी आई से बिहार, महाराष्ट्र, आर से राजस्थान और यू से उत्तर प्रदेश, ठीक है। कोई आशीष बोस करके डेमोग्राफर थे, उन्होंने दिया था। तो इसमें से अब, अब तो समझ गए ना, बिहार, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश कहाँ पे सबसे घनी आबादी वाला राज्य है? तो अभी दोस्तों ऊपर के क्वेश्चनों में मैंने ये आपको बताया था, ठीक है, बिहार में, समझ गए होगे। चलो 115 देखते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में उच्च से निम्न जनसंख्या घनत्व का सही क्रम क्या है? ठीक है, आप लोग इतना याद करो, मेरी हिचकियाँ नहीं बंद हो रही पढ़ाते वक्त। चले गया, मतलब अभी बताया यार जनसंख्या घनत्व वाला सही क्रम, तो सबसे ज़्यादा किसकी होती है? बिहार की, यानी ये दो ऑप्शन तो कट गए, ठीक है, बिहार की। अब बिहार, झारखंड, बिहार, पंजाब कौन होगा भैया? यहाँ पे समस्या खड़ी हो गई होगी, उस समस्या को जड़ से उखाड़ना आपको अच्छे से आता है। ये हो जाएगा बिहार के बाद पंजाब, ठीक है, क्योंकि झारखंड में आपको पता है वहाँ माइनिंग एरियाज है, इतनी पॉपुलेशन वहाँ नहीं है, ठीक है। चलिए इंडस्ट्रियल एरियाज में ज़्यादा होती है, पंजाब एग्रीकल्चर एरिया है वहाँ पे ज़्यादा है। भारत का सबसे छोटा मिलियन नगर कौन सा है भैया? ये इंपॉर्टेंट है। भारत का सबसे छोटा मिलियन नगर राजकोट है दोस्तों। कहाँ है? राजकोट है, ठीक है।
निम्नलिखित राज्यों को उनके जनसंख्या घनत्व के आरोही क्रम मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट कर देना है। तो फिर से दोस्तों अभी ऊपर ही इसको करा है, आराम से आप सेट कर सकते हो उसको। पंजाब, उड़ीसा, त्रिपुरा, आंध्र प्रदेश में बढ़ते से छोटे क्रम में सेट करना है। तो सबसे ज़्यादा देखो उड़ीसा की पॉपुलेशन डेंसिटी है, नंबर एक बात, ठीक है। दूसरी, दूसरा जो आपको मिलेगा उसके बाद मिलेगा आपको आंध्र प्रदेश, फिर आ जाएगा आपका त्रिपुरा और नंबर एक पे आ जाएगा पंजाब, ठीक है। ये है घटता क्रम जनसंख्या घनत्व का, यानी पॉपुलेशन डेंसिटी का, ठीक है। चलिए, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा, दो चार एक तीन। एक सौ अट्ठारह, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? ये आया था आर ओ आर ओ में पिछली बार, इससे पहले जो आर ओ आर ओ का पेपर हुआ है 2021 में हुआ है ना, वो उसमें ही आया था पेपर, समझ लो, ठीक है। 2020 वाला ही था, 21 तक मेंस वेंस हुआ उसका, 118 में, ठीक है। तो क्या होगा दोस्तों इसका? अंडमान और निकोबार, ठीक है। लोएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी जो है वो कहाँ पे देखी जाएगी? अंडमान निकोबार। इंपॉर्टेंट है ये, भूलना मत फिरना कहना पड़ा काश यार ये वीडियो देख लिया होता तो सात आठ क्वेश्चन मेरे पॉपुलेशन से हो जाते कम से कम पूरे, समझ रहे हो। तो ये बाद में पछतावा हो, इसलिए अभी से इसको पूरा करो। तो फिर से बताता हूँ, भारत की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो अंडमान निकोबार की पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे कम है, ठीक है। एक सौ उन्नीस भी वही सेम ही है, कह रहा किस केंद्र शासित प्रदेश का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है। तो अभी ऊपर बताया ये वाला भी आप फिर से आप एक बार ट्राई कर लो, सेम आंसर है। 120 निम्नलिखित में से किस राज्य का जनसंख्या घनत्व 2011 में सबसे कम है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक में। अब इनमें से सबसे ज़्यादा कम किसका है दोस्तों? तो ऑब्वियसली राजस्थान एरिया में बहुत बड़ा है, पॉपुलेशन इतनी नहीं है, तो राजस्थान हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों अच्छे से अभी तक मुझे लग रहा है रिवाइज हो गया होगा ठीक ठाक मामला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, 120 क्वेश्चन हो गए, ठीक है। चलिए चलिए 121 देख लेते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों के जनसंख्या घनत्व के संबंध में सही आरोही कम डिसेंडिंग ऑर्डर क्या है, ठीक है। तो देखिए सबसे जनसंख्या घनत्व असम ये सब में तो भैया बहुत ही कम है, हरियाणा, गुजरात, ठीक है। आरोही में मतलब ज़्यादा पूछ रहा है तो गुजरात की होगी सबसे ज़्यादा, फिर कर्नाटक, फिर असम, फिर हरियाणा, ठीक है। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए 122 भारत में प्रभावी साक्षरता दर की गणना की जाती है, effective literacy rate in India is calculated, ठीक है। कैसे कैलकुलेट की जाती है? सात वर्ष से अधिक आयु की जनसंख्या से, ठीक है, from the population above the age of seven, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में से भारत की साक्षरता में सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि देखी गई है, तो ये अभी हम लोगों ने ऊपर देखा था दोस्तों ये वाला क्वेश्चन सेम, ठीक है। तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 में सबसे ज़्यादा प्रतिशत वृद्धि इसी टाइम देखी गई, ठीक है। चलिए 124 जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में साक्षरता दर क्या है दोस्तों? तो पूरे भारत की पूछ रहा है ना कि उत्तर प्रदेश की, तो पूरे भारत की साक्षरता दर है चौहत्तर पॉइंट जीरो चार। यूपी की बोलता तो सिक्सटी सेवन पॉइंट सात परसेंट बता देते, ठीक है। चलो एक सौ पच्चीस, किस राज्य को पूर्ण साक्षर राज्य घोषित किया गया? यार ये तो पता होगा सभी को मुझे लगता है, मतलब 200 में मतलब जितने लोग देख रहे होंगे उतने बता लोगे। पूर्ण साक्षर राज्य केरल, ठीक है, केरल।
चलो 126 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है दोस्तों? ठीक है, भारत का सर्वाधिक साक्षरता दर, भारत का पूछ रहा है, यूपी वाला नहीं, ठीक है। तो भारत में सबसे ज़्यादा साक्षरता दोस्तों मिजोरम के सरछिप में है, मिजोरम के सारछिप इंपॉर्टेंट है ये, मिजोरम के सारछिप याद रखना। चलो 127 केरल राज्य के बाहर प्रथम पूर्ण साक्षर जिला कौन है? अगर केरल को हटा दो तो पूर्ण साक्षर जिला कौन सा है? तो है दोस्तों बर्धमान पश्चिम बंगाल का, ठीक है, पश्चिम बंगाल का बर्धमान जिला। केरल राज्य के बाहर अगर देखोगे ना प्रथम पूर्ण साक्षर जिला तो बर्धमान है पश्चिम बंगाल का, भूलना मत, बर्धमान पश्चिम बंगाल, ठीक है। चलो 128 पे आ जाते हैं। 128 कह रहा है भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक ने 2001 से 11 के दौरान साक्षरता दर में अधिकतम वृद्धि दर्ज की है, ठीक है। 2001 से 2011 के दौरान किसमें सबसे ज़्यादा वृद्धि देखी गई है? तो ये देखी गई है दोस्तों बिहार में, ठीक है, बिहार में, ठीक है। चलिए एक सौ उनतीस कह रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में साक्षरता सर्वाधिक दर्ज की गई है? मणिपुर, पंजाब, असम, एमपी में सबसे ज़्यादा कहाँ दर्ज की गई है दोस्तों? तो ये करी गई है मणिपुर में, ठीक है, मणिपुर हो जाएगा। एक सौ इकतीस कह रहा है वह राज्य जो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में महिला साक्षरता के मामले में केरल के बाद दूसरे स्थान पे है, समझ रहे हो, फीमेल लिटरेसी में केरल के बाद दूसरे नंबर पे कौन है ये पूछ रहा है, तो मिजोरम है दोस्तों, ठीक है, ओवरऑल भी और फीमेल में भी केरल सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट है और फिर उसके बाद मिजोरम आएगा दूसरे पे। चलो 132 पे आ जाते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में साक्षरता दर और शहरीकरण के स्तंभ में दूसरे स्थान पर है? अरे यार बार बार वही आ रहा है, मिजोरम हो गया, ठीक है, अब तो रट गया होगा यार, है ना, अब तो रटा दिया होगा मैंने। चलो 133 देख लेते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार कुल साक्षरता दर शहरीकरण के स्तर के मामले में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में दूसरे स्थान पर है? तो देखो फिर पूछ रहा है ना वही लिटरेसी के मामले में, अगेन मिजोरम हो गया दूसरे नंबर पे, पहले पे केरल, ठीक है। चलो जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के आधार पर न्यूनतम साक्षरता दर वाले चार राज्यों का आरोही क्रम, न्यूनतम मतलब समझ रहे हो, सबसे कम से आरोही क्रम चलना डिसेंडिंग ऑर्डर में, कि सबसे कम फिर उससे कम फिर उससे कम फिर उससे कम, ऐसे, ठीक है। चलो तो आराम से कर सकते हो। बिहार, अरुणाचल प्रदेश, बिहार, राजस्थान, तो सबसे कम तो देखो बिहार की होती है, तो एक तो बिहार पर बिहार दो जगह है। अब बिहार के बाद कौन आएगा, अरुणाचल या राजस्थान, ये सोचने वाली बात है। तो इसके लिए दोस्तों बिहार के बाद अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है, फिर राजस्थान है, फिर झारखंड है, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। बिहार, अरुणाचल, राजस्थान, झारखंड, बिहार, अरुणाचल, राजस्थान, झारखंड। चलिए एक सौ पैंतीस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार साक्षरता प्रतिशत के संदर्भ में निम्नलिखित राज्यों को अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें और नीचे दिए गए कोड से सही चुनें, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। क्या करना भैया, हमको अवरोही क्रम में इसको सेट करना है, कर देंगे अनुसार, वो भी कैसे, साक्षरता दर लिटरेसी। तो नागालैंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, त्रिपुरा, इनमें से सबसे ज़्यादा किसकी है लिटरेसी रेट? तो इनमें से सबसे ज़्यादा तो है भैया त्रिपुरा की है पहले, ठीक है, पहले पे त्रिपुरा आ गया, फिर आपका दूसरे पे हिमाचल प्रदेश आ गया, तीसरे पे सिक्किम आ गया, चौथे पे नागालैंड, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर से बता रहा हूँ, त्रिपुरा, पहली बात, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, नागालैंड, ठीक है? ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलो, एक सौ छत्तीस देख लेते हैं। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में पुरुष साक्षरता दर और महिला साक्षरता दर के बीच में कितना अंतर है दोस्तों? कितना अंतर है? तो यह है दोस्तों सोलह पॉइंट अड़सठ परसेंट, सोलह पॉइंट अड़सठ परसेंट। क्यों? क्योंकि देखिए जो मेल लिटरेसी रेट है वो बयासी पॉइंट चौदह परसेंट के आसपास है और फीमेल का मेरे हिसाब से पैंसठ पॉइंट छियालीस परसेंट है, ठीक है? तो ऐसे सोलह पॉइंट अड़सठ के आसपास बैठेगा, ठीक है? ये याद रखिएगा आप। चलिए, एक सौ सैंतीस, दो हज़ार ग्यारह की अंतिम आंकड़ों के अनुसार देश में महिला साक्षरता लगभग कितनी है? देखो आई गई यहाँ पे sixty five point four six बताई मैंने, तो ये पकड़ लो, sixty five point four five ठीक बैठ रहा है, ठीक है? Sixty five point four five हो जाएगा, ठीक है? चलिए एक सौ अड़तीस पे आ जाते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में पुरुष और महिला साक्षरता के बीच प्रतिशत दर में सबसे कम अंतर है? तो दोस्तों कहाँ पे हो गए? यहाँ तो फंस गए होगे केरल, मिजोरम, दोनों ही मैंने दे दिए ऑप्शन। तो अब क्या करोगे? दोनों ही नहीं है, क्योंकि मेघालय ऑप्शन है दोस्तों। यहाँ मेघालय ऐसा राज्य है जहाँ मेल और फीमेल की लिटरेसी में सबसे कम गैप देखा गया है, ठीक है, मेघालय में, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। एक सौ उनतालीस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में पुरुष और महिला की साक्षरता दर में सबसे अधिक अंतर है? तो देखो सबसे ज़्यादा की बात कर रहा है, सबसे कम कहाँ आपने पकड़ा? मेघालय में। सबसे कम कहाँ है? मेघालय में। अब यही सबसे ज़्यादा पूछ लेगा तो उत्तर प्रदेश में आ जाओगे, ठीक है। तो सबसे कम मेघालय, सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश। याद रखना ये दोनों ही सवाल, सब कुछ जितने बन सकते हैं एक सवाल सब कुछ बना दिए गए, कहीं से कुछ छोड़ा नहीं गया, ठीक है, तो जिससे कि एग्जाम में आपसे कोई गलती की गुंजाइश होगी नहीं। चलो 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार जिन राज्यों में महिला साक्षरता दर सबसे अधिक और सबसे कम है, तो ये लियो भैया, महिला साक्षरता दर सबसे ज़्यादा कहाँ है? सब में केरल तो है ही है। सबसे कम कहाँ होगी दोस्तों? ये अभी मैंने आपको बताया है, बिहार में दोस्तों, ठीक है। केरल और बिहार, केरल और बिहार, केरल में महिला साक्षरता दर सबसे ज़्यादा और बिहार में दोस्तों महिला साक्षरता दर सबसे कम देखी जाएगी, ठीक है। ये 2011 की जनगणना का आंकड़ा है। चलिए एक सौ इकतालीस कह रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में सबसे कम महिला साक्षरता दर्ज की गई है? तो महिला साक्षरता राजस्थान, यूपी, केरल, आंध्र प्रदेश में सबसे कम राजस्थान में, ठीक है, उसके बाद यूपी आ जाएगा, राजस्थान है सबसे पहले, ठीक। चलिए एक सौ बयालीस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में महिला साक्षरता दर सबसे कम है? तो अगेन यूपी या बिहार या राजस्थान में अगर आपको चुनना पड़ेगा तो क्या चुनेंगे आप? बिहार चुनेंगे, ठीक है। और अगर बिहार ऑप्शन नहीं है तो राजस्थान, राजस्थान भी नहीं है फिर यूपी आप चुन लेंगे, ठीक है। चलिए ठीक है, ठीक है, चलो 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में महिला साक्षरता सर्वाधिक कहाँ पे भैया? ये दोस्तों गजब का क्वेश्चन है, मोदी जी ने यहाँ हाहाकार मचा दिया है। ये सवाल तो आ सकता है, ये मुझे लगता है ऐसा पर्सनली, क्योंकि लक्षद्वीप भैया हर जगह से न्यूज़ में बना था, है ना, तो ये पूछ सकता है कि केंद्र शासित प्रदेशों में महिला साक्षरता सबसे ज़्यादा लक्षद्वीप में है, ठीक है, सबसे ज़्यादा लक्षद्वीप में है, ठीक है। चलो एक सौ चौवालीस देख लेते हैं। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार किस राज्य की साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है?
आंध्र, एमपी, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में। तो इन सब में तो उत्तराखंड की सबसे ज़्यादा है, ठीक है, इन सब में उत्तराखंड की ज़्यादा है। चलो एक सौ पैंतालीस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश की साक्षरता दर सबसे कम है? अगेन इंपॉर्टेंट, सबसे कम लिटरेसी किसकी है 2011 में? यूटी में अगर आपसे पूछेगा तो आप दादरा नगर हवेली बताओगे। भाई ये मत भूलना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मैं पर्सनली दिल से कह रहा हूँ भाई, भूलना मत, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो एक सौ छियालीस पे चलते हैं। भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य की ग्रामीण साक्षरता दर सर्वाधिक है? ठीक है, रूरल लिटरेसी कहाँ पे सबसे ज़्यादा है दोस्तों? तो रूरल लिटरेसी आपको देखने को मिलेगी गोवा में सबसे ज़्यादा, ठीक है, गोवा में रूरल लिटरेसी सबसे ज़्यादा है। चलो एक सौ सैंतालीस देखते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित चार जिलों की औसत साक्षरता दर सही अवरोही क्रम, मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको बतानी है दोस्तों, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं। सबसे ज़्यादा किसकी है लिटरेसी रेट, ये आपको बतानी है, और फिर उससे सबसे कम। तो देखो गौतम बुद्ध नगर सबसे ज़्यादा था, कानपुर नगर है, औरैया, इटावा, ठीक है, अभी ऊपर देखा था ना हम लोग ने, गौतम बुद्ध नगर सबसे ज़्यादा है, फिर आपका कानपुर नगर, फिर औरैया, फिर इटावा, ठीक है। चलो एक सौ अड़तालीस पे आ जाते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा है? तो ऑब्वियसली गौतम बुद्ध नगर। कौन सा हो जाएगा? गौतम बुद्ध नगर। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाला जिला कौन सा है भैया? औरैया, गाजियाबाद, इटावा, इलाहाबाद, तो औरैया हो जाएगा, क्योंकि पहले पे है गौतम बुद्ध नगर, ठीक है, फिर आपका कानपुर आ गया, फिर आपका औरैया है, फिर आपका इटावा है, ठीक है। चलो भाई डेढ़ सौ हो गए, डेढ़ सौ, चलो डेढ़ सौ, चलो डेढ़ सौ। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से किस जिले में महिला साक्षरता दर सबसे कम है? बलिया, देवरिया, गोरखपुर, रामपुर। बलिया, देवरिया, गोरखपुर, रामपुर। तो दोस्तों रामपुर में, क्योंकि यहाँ पे अभी ऊपर देखा था ना माइनॉरिटी बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पे फीमेल लिटरेसी भी बहुत कम है। सुनो, अब थक गए होगे मुझे लगता है डेढ़ सौ क्वेश्चन करके अगर लगातार करें तो अब लो पाँच मिनट का ब्रेक, पियो बढ़िया चाय पानी कुछ भी बढ़िया करो, मतलब फ़ोन छूना नहीं कुछ और, सिर्फ यही देखना है, क्योंकि मैं अभी ब्रेक ले रहा हूँ। मस्त पढ़ाई करो, रोक के एक सौ दस क्वेश्चन और बचे, देखो इनमें से अच्छा मिलेगा, ब्रेक ले लो अब। चलिए स्वागत है ब्रेक के बाद आपका। एक सौ इक्यावन दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के बारे में कौन सा कथन सही है दोस्तों, ये बताना, ठीक है, कौन सा कथन सही है, कोई दिक्कत नहीं, बता ले जाओगे। सबसे कम साक्षरता जिला वाला, जो सबसे कम लिटरेसी रेट है यूपी में, श्रावस्ती में है, ये बिल्कुल सही है, और सबसे ज़्यादा गौतम बुद्ध नगर। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला देवरिया नहीं, ये जौनपुर था। सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला ललितपुर है, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल सही है ये। और नगर निगम क्षेत्र की जनसंख्या के आधार पर राज्य का सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर कानपुर है, नहीं, इलाहाबाद है ये, ठीक है, प्रयागराज, यानी सिर्फ और सिर्फ एक सही निकला, और कौन सा था, थ्री, यानी बी हो जाएगा ऑप्शन, ठीक है। चलो एक सौ बावन देख लेते हैं। नवीनतम जनगणना के आंकड़ों के अनुसार भारत में लिंगानुपात में क्या देखा गया है? गिरावट दर्ज की गई है, स्थिरता दर्ज की गई है, यानी स्टेबिलिटी इंक्रीज हुई है, बढ़ी है, या फ्लक्चुएट करती रहती है। तो ये दोस्तों फ्लक्चुएट करती रहती है, ठीक है, उतार चढ़ाव देखा जाता है इसमें।
चलो एक सौ तिरपन नंबर पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस जनगणना दशक के दौरान भारत में लिंगानुपात में सबसे तेज गिरावट दर्ज की गई है? तो दोस्तों सबसे तेज गिरावट दर्ज की गई है उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर में, ठीक है। उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर में सेक्स रेशियो में क्या ये कमी आई है काफ़ी ज़्यादा। चलिए एक सौ चौवन पे आ जाते हैं। निम्नलिखित में से किस जनगणना वर्ष में भारत का लिंगानुपात नौ सौ छियालीस था दोस्तों? देख रहे हो सबसे ज़्यादा नौ सौ छियालीस कब था? तो ये दोस्तों एक टाइम था जब भारत आज़ाद हुआ था, तब उन्नीस सौ इक्यावन के टाइम सेक्स रेशियो नौ सौ छियालीस तक था। चलो निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये बताना है दोस्तों, कौन सा सही सुमेलित नहीं है। उन्नीस सौ इक्यावन में भारत में लिंगानुपात नौ सौ छियालीस था, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में नौ सौ अड़तीस ये गलत है क्योंकि नौ सौ सत्ताईस हो गया था दोस्तों, कमी दर्ज की गई थी काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। बाकी 2001 में 933 है, 2011 में 943। तो क्या आपको सारे याद रखने? नहीं, पहला याद रख लो, 2011 का याद रखो, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी ये एग्जामिनर का बताया था ना, मूड ख़राब हुआ कि मेरा नहीं हुआ तो तेरा भी नहीं होगा, तो वो डाल देगा, ठीक है। चलो, और हमको एग्जामिनर को भी पकड़ के चलना है कि वो कहाँ तक गिर सकता है, ठीक है, मतलब सवाल देने में यार, नहीं तो एग्जामिनर तो बहुत बड़ा है यार, वो कहाँ गिरेगा, गिरेंगे तो हम लोग मुँह भरा है ना, नाक फूट जाएगी, नहीं तो एग्जामिनर कहाँ तक गिर सकता है, सवाल देने की बात हो रही है, ठीक है। चलिए 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में स्त्री पुरुष अनुपात क्या है? तो अभी बताया एक हज़ार पुरुष पे नौ सौ तैंतालीस, ठीक है। बाकी बेचारे सत्तावन वो जनगणना ही के लिए बने, उनकी शादी कैसे हुई भैया, है ना, उनकी जनगणना ही होगी खाली। चलो क्या एक सौ सत्तावन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उच्चतम लिंगानुपात 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़े वाले राज्य संघ शासित प्रदेशों का अवरोही क्रम में सही है, ठीक है। अवरोही क्रम मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट करना है, ज़्यादा से कम में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो दोस्तों केरल में सेक्स रेशियो सबसे ज़्यादा है, फिर पुडुचेरी, फिर तमिलनाडु, फिर आंध्र प्रदेश, ठीक है। केरल, पुडुचेरी, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल, पुडुचेरी, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ठीक है। चलो भैया एक सौ अट्ठावन जनसंख्या गणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या सबसे अधिक है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा अभी बताया था ना केरल में हो जाएगी, केरल में, ठीक है। चलो एक सौ उनसठ दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में महिला लिंगानुपात सबसे अधिक है? बार बार एक ही क्वेश्चन आ रहा है, केरल हो गया। चलिए 160 देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में पिछली जनगणना के समय महिलाओं की संख्या पुरुष से अधिक थी, ठीक है, मतलब इससे पहले जनगणना हुई उसमें महिलाओं की संख्या ज़्यादा थी पुरुषों से, ठीक है, महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक, तो ये थी दोस्तों पुडुचेरी में, ठीक है, पुडुचेरी में। चलिए एक सौ इकसठ पे आ जाते हैं। एक सौ इकसठ नंबर कह रहा है 2011 में निम्नलिखित में से किस राज्य का लिंगानुपात सबसे अधिक था दोस्तों? कहाँ पे भैया सेक्स रेशियो सबसे ज़्यादा था? तमिलनाडु, आंध्रा, कर्नाटक या उड़ीसा? तो दोस्तों तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है, तमिलनाडु। 162 भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक का लिंगानुपात 2011 की जनगणना के अनुसार राष्ट्रीय औसत से अधिक था? राष्ट्रीय औसत मतलब नेशनल एवरेज से भी ज़्यादा निकल के आ रहा था। किसका निकल के आ रहा था? तो ये निकल के आ रहा था झारखंड का, ठीक है, झारखंड का।
एक सौ तिरसठ नंबर, जनगणना 2011 के अनुसार सात वर्ष और उससे अधिक आयु के व्यक्तियों से संबंधित अंतिम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में पुरुषों की संख्या महिलाओं से अधिक है दोस्तों? ठीक है, कहाँ पे पुरुषों की संख्या महिलाओं से अधिक है? बिहार, महाराष्ट्र, यूपी या पश्चिम बंगाल में। तो ये दोस्तों आपके सभी जगहों पे मिलेगी ये चीज़, ठीक है, सात वर्ष और उससे अधिक आयु में सभी ये मिल जाएगी। तो ये चारों ही बिल्कुल सही हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन जितने डाले जाए उनको पूरा देखा करो, कल को इन्हीं में से मिलेंगे फिर आप बोलोगे यार काश पढ़ लेते, समझ रहे हो मेरी बात, देखा करो। कई लोग वीडियो बीच में स्किप कर देते हैं, ये यूट्यूब में पता चल जाता है कि इसने कितनी देर देखा, समझ रहे हो। तो ये मत करा करो यार, कम से कम वीडियो को पूरा देखो, स्पीड बढ़ा के देख लो, एक से दो तीन बार देखोगे चीज़ें लर्न हो जाएंगी। एग्जाम में मिलेंगे क्वेश्चन, पेपर आएगी, आप देखो पेपर ग्यारह के बाद हो जाएगा ना, जो सिर्फ आर ओ आर ओ की तैयारी करा तो वो फ्री है पूरे साल, जाओ, नहीं हुआ अगर क्या करो, जाओ खेलो, फ़ोन चलाओ, जो करना करो, तो मेहनत कर लो यार थोड़े, है ना, समझ रहे हो, पी सी एस आर ओ जो भी कर रहे हो। चलो 2001 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में सबसे कम लिंगानुपात है? तो ये आपको पता होगा हरियाणा में भैया बहुत कम है, ठीक है, एक सौ पैंसठ। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार सबसे कम लिंगानुपात सिक्किम, पंजाब, हरियाणा, जम्मू कश्मीर। तो अगेन दोस्त इम्पोर्टेंट वही चीज़ हरियाणा, ठीक है। छाछठ, निम्नलिखित में से कौन जनसंख्या की व्यावसायिक संरचना को संदर्भित करता है? Which of the following refers to occupational structure of population? देश में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या, कामकाजी आबादी का आकार, विभिन्न व्यवसायों के बीच कामकाजी आबादी का वितरण, बिल्कुल ये हो जाएगा दोस्तों, distribution of working population among different occupation, ठीक है। चलो 2011 की जनगणना के अस्थायी आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या सबसे कम है भैया? दमन, दादरा नगर हवेली, पुडुचेरी, हरियाणा। क्या अभी भी बताने की जरूरत है क्या? दमन दीव अभी ऊपर बताया था ना, सबसे कम है, ठीक है। बाकी हरियाणा स्टेट्स में तो है ही है, यूटीज़ वगैरह, और ओवरऑल देखेंगे तो दमन दीव में सबसे कम हो जाएगी। चलो एक सौ अड़सठ नंबर पे आ जाते हैं। भारत में सबसे कम लिंगानुपात किस संघ या राज्य क्षेत्र में पाया जाता है सबसे कम? तो अभी हम लोगों ने ऊपर आपको मैंने बता दिया कहाँ पे पाया जाएगा, दमन और दीव में पाया जाएगा, ठीक है, दमन और दीव, ये ऑप्शन सी, ठीक है, और दमन और दीव। चलो 169, उन्नीस सौ इक्यानवे और 2001 के दौरान लिंगानुपात में उच्चतम दशकीय वृद्धि दर दर्ज की गई थी अरुणाचल, केरल, उत्तराखंड या छत्तीसगढ़ में। तो दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में दशकीय दर सबसे ज़्यादा देखी गई थी इस टाइम, ठीक है। चलो 2001 और 2011 के दौरान उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात में कितना सुधार हुआ है ये आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। 2001 से 2011 में कितना सुधार हुआ है ये बताना है आपको। तो दोस्तों हुआ है आपका हज़ार पुरुषों पर 10 महिलाएं, हज़ार पुरुषों पर 10 महिलाएं। और अगर पूछ ले दोस्तों महिला मतलब यूपी में सेक्स रेशियो 2011 के अनुसार है क्या, तो भूल तो नहीं गए, 912 कितना है, 912, ठीक है, 10 महिलाएं बढ़ी हैं, यानी पहले कितना होगा 902, ठीक है, उससे पहले 902।
चलिए 171 देख लेते हैं। कह रहे 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में पुरुष और महिला अनुपात कितना है दोस्तों यूपी में? अभी बताया मैंने आपको 912, कितना है? 912। चलो एक सौ बहत्तर पे आ जाते हैं। निम्नलिखित नगरी नगरीय केंद्रों की जनसंख्या 2011 के आधार पर अवरोही क्रम में नीचे दिए गए कूट को सही उत्तर चुनना है। नागरिक केंद्र मतलब ज़्यादा से कम में इनको सेट करना है आपको पॉपुलेशन में, ठीक है। मेरठ, गाजियाबाद, आगरा, वाराणसी, किसकी ज़्यादा है किसकी कम है, ठीक। चलो कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों आपको पता है गाजियाबाद सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, उसके बाद आगरा आएगी, फिर वाराणसी, बाद में मेरठ, ठीक है। यानी दो बिल्कुल सही हो जाएगा, बी सही हो जाएगा। हम्म, ठीक है, याद रहेगा, भूलिएगा मत। गाजियाबाद, फिर आपका आगरा, फिर आपका वाराणसी, फिर आपका मेरठ। चलो एक सौ तिहत्तर पे आ जाते हैं। भारत में निम्न लिंगानुपात के लिए निम्नलिखित में से कौन से कारक उत्तरदायी हैं? उच्च मातृत्व मृत्यु दर, उच्च महिला शिशु मृत्यु दर, कन्या भ्रूण हत्या, लड़कियों की तुलना में लड़कों का अधिक जन्म। दोस्तों ये थोड़ा एनालिटिकल है, अगर आप सोचो तो कर सकते हो इसको, वैसे हैं चारों ही ऑप्शन सही, ठीक है। इन पे ज़रा विचार करिएगा थोड़ा। चलिए एक सौ चौहत्तर पे आते हैं। भारत में सन 1961 से बाल जनसंख्या जीरो से छः वर्ष का लिंगानुपात क्या रहा है? घट रहा है, बढ़ रहा है, या समान है, या उतार चढ़ाव रहा है, क्या परिस्थिति रही है? तो देखिए सेक्स रेशियो जो बच्चों का है जीरो से सिक्स में वो कंटिन्यूसली गिरता जा रहा है, ठीक है, वो कंटिन्यूसली गिरा है, ठीक है। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में जीरो से छः वर्ष की आयु वर्ग के बच्चों का लिंगानुपात क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट है यार, ये डाटा याद रखना, ठीक है, ये भूलना मत। 919 है, जीरो से छः है नौ सौ उन्नीस, ठीक है, नौ सौ उन्नीस है पूरे भारत में। और ओवरऑल पूछेगा 2011 सेंसस का मेल फीमेल रेशियो तो 943, ठीक है। यूपी का पूछ ले तो 912। यार ये डाटा याद कर लो, भूल मत जाना बार बार, एग्जाम में इनमें से क्वेश्चन मिलेंगे आपको स्टेटमेंट में। चलो एक सौ छिहत्तर पे पहुंचते हैं। निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित है ये बताना है, ठीक है। राज्य बाल लिंगानुपात 2011 के अनुसार कौन सा इसमें से सही है, किसका सेक्स रेशियो एकदम सही मैच कर रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं, आराम से आप बता ले जाओगे। देखो यूपी का बिल्कुल गलत है, अभी मैंने आपको यूपी का बताया कितना है यूपी में, 912 है, ठीक है, ये गलत है। एमपी का 918, ये बिल्कुल सही मैच कर रहा है, एमपी का सेक्स रेशियो 918 ही है, ठीक है। चलिए एक सौ सतहत्तर क्या कह रहा है, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में 2011 की जनगणना के अनुसार प्रति सौ बालिकाओं पर सबसे अधिक पुरुष मतलब बच्चे जीरो से छः वर्ष के हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों कहाँ पर है? तो ये हरियाणा में है दोस्तों, कहाँ पे? हरियाणा में, ठीक है, इसको याद रखिएगा। चलिए एक सौ अठहत्तर देख लेते हैं। कह रहा है भारत की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में बाल लिंगानुपात सबसे अधिक है? छत्तीसगढ़, हरियाणा, यूपी, पंजाब में। तो दोस्तों इनमें से छत्तीसगढ़ का जो sex ratio, child sex ratio है वो अच्छा खासा है, मतलब छत्तीसगढ़ का इनमें से ज़्यादा है इसका, ठीक है। चलिए 179, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित चार राज्यों को उनके बाल लिंगानुपात के अवरोही क्रम में सेट करना है, तो कोई दिक्कत नहीं है, डिक्रीज ऑर्डर में सेट करना है, कर देंगे। सबसे ज़्यादा किसका है इनमें से? तो इनमें से सबसे ज़्यादा अगर आप देखेंगे तो मिजोरम का है पहली बात, फिर मेघालय आ जाएगा, फिर आपका पंजाब आएगा, फिर हरियाणा, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही है इसमें, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका।
एक सौ अस्सी नंबर देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित दस लाख नगरों को उनके जनसंख्या आकार के आरोही क्रम में सेट करना है। आरोही क्रम का मतलब अब असेंडिंग ऑर्डर में पूछ रहा है, ठीक है। चलिए, असेंडिंग मतलब छोटे से बड़ा, इतना तो पता होगा आपको। तो असेंडिंग ऑर्डर क्या है, सबसे बड़ा आपको पता है दोस्तों कौन है, इलाहाबाद हो जाएगा भैया। दस लाख नगरों को अगर देखें तो इलाहाबाद हो गया, उसके बाद मेरठ हो गया, आगरा, फिर लखनऊ, ठीक है, ये हो जाएगा सही क्रम। चलिए एक सौ इक्यासी पे आ जाते हैं। एक सौ इक्यासी क्या कह रहे हैं, निम्नलिखित कथनों का परीक्षण कीजिए और सही कौन सा इनमें से ये बताना आपको कौन सा इसमें से सही है। तो सबसे पहले भारत का बाल लिंग अनुपात जीरो से छः वर्ष का जो बच्चों का होता है, 2001 से 2011 के दौरान गिरावट आई है, ठीक है ये। फिर 2001 से 2011 के दौरान हरियाणा में बाल लिंग अनुपात में वृद्धि हुई है, ठीक है ये भी। भारत का ग्रामीण लिंग अनुपात शहरी लिंग अनुपात से अधिक है, बिल्कुल दोस्तों ये तो सही बात है। और भारत में पुरुष शिशु मृत्यु दर, जो पुरुष की शिशु मृत्यु दर है, महिला शिशु मृत्यु दर से अधिक है, ये गलत है, क्योंकि महिला की शिशु मृत्यु दर ज़्यादा है, पुरुष की शिशु मृत्यु दर कम है, ठीक है। तो यानी स्टेटमेंट चार गलत है, पहली दूसरी तीसरी बिल्कुल सही हो जाएगी। अनुसूचित जाति की जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत हिस्सा कहाँ पे है दोस्तों? शेड्यूल कास्ट पॉपुलेशन का सबसे ज़्यादा कहाँ पे आपको मिलेगा परसेंटेज शेयर पूरे भारत में? तो ये आपको मिलेगा दोस्तों पंजाब में, ठीक है, पंजाब में मिलेगा। चलिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुसूचित जाति के लोगों की संख्या सबसे अधिक है? बिहार, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में, ठीक है। अनुसूचित जाति की बात करेगा अगर तो पूरे प्रदेश में तो सबसे ज़्यादा आपको यूपी में ही मिलेंगी, हम लोग अभी कर चुके हैं ऊपर। चलो, भारत में सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला राज्य, तो ये फिर से वही उत्तर प्रदेश, ठीक है, सबसे ज़्यादा अनुसूचित जाति यूपी में ही मिलेंगी आपको पॉपुलेशन वाइज, ठीक है। चलो एक सौ पिचासी देख लेते हैं। भारत के किस राज्य में 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जाति की संख्या शून्य है भैया? अनुसूचित जाति यहाँ पे है ही नहीं बिल्कुल, तो ये है आपका नागालैंड, ठीक है। यहाँ पे आपको एक भी अनुसूचित जाति नहीं दिखेगी, कहाँ पे? नागालैंड में। ट्रोपल ट्राइ ट्राइबल एरिया है मतलब वहाँ पे, ठीक है। चलो एक सौ छियासी पे आ जाते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या देश में सबसे ज़्यादा है? ये इंपॉर्टेंट है। अब देखो सिक्किम में तो मतलब नागालैंड में है ही नहीं, और कहाँ पे कह रहा है सबसे ज़्यादा है तो आप बताओगे एमपी में बहुत सारी ट्राइब्स आपको मिलेंगी, मतलब एस सी जो एस टी है बहुत ज़्यादा वहाँ मिलेंगे, ठीक है। चलिए एक सौ सत्तासी देख लेते हैं। किस राज्य में अनुसूचित वर्ग में कोई जनजाति आबादी ही नहीं है? तो दोस्तों आपको पंजाब में कोई भी देखो जनजाति आबादी नहीं मिलेगी, ठीक है, पंजाब में कोई भी जनजाति आबादी नहीं। चलो एक सौ अट्ठासी, अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या के मामले में चार राज्यों का सही आरोही क्रम क्या है दोस्तों? ठीक है, सही असेंडिंग ऑर्डर आपसे पूछ रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। असेंडिंग ऑर्डर मतलब क्या हो गया दोस्तों? छोटे से बड़े की ओर, ठीक है। चलो तो दोस्तों देखिए, सबसे जो अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या अरुणाचल प्रदेश में मिलेगी, फिर मिजोरम, फिर नागालैंड, फिर मेघालय, ठीक है, यानी ऑप्शन डी इसका हो जाएगा सही, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड, मेघालय, ठीक है।
याद तो करना पड़ेगा भाई। 189 देख लेते हैं। भारतीय राज्यों में जनजातीय जनसंख्या सर्वाधिक कहाँ पे है? सबसे ज़्यादा एसटी कहाँ मिलेंगे आपको? देखिए, असम, त्रिपुरा, केरल, तमिलनाडु, एमपी, छत्तीसगढ़ या यूपी, उत्तराखंड। तो सबसे ज़्यादा आप पकड़ लिए होगे एमपी और छत्तीसगढ़ में ट्राइबल ज़्यादा मिलेंगे आपको, ट्राइबल पॉपुलेशन, ठीक है, एमपी और छत्तीसगढ़। चलो एक सौ नब्बे, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार अपनी कुल जनसंख्या के प्रतिशत के रूप में निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुसूचित जनजातियों की संख्या का प्रतिशत सबसे कम है? ठीक है, सबसे कम अनुसूचित जनजातियों की प्रतिशत कहाँ पे है? तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका उत्तर प्रदेश, हमारा प्यारा उत्तर प्रदेश, ठीक है। एसटी की जो परसेंटेज है वो काफ़ी कम है यहाँ पे, ठीक है, लोवेस्ट है। निम्नलिखित में से कौन भारत की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है? अब ये कहने की बात है कि ये कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सेकेंड लार्जेस्ट ट्राइब India में कौन सी है? डायरेक्ट सवाल है दोस्तों। तो ये है गोंड जनजाति, भारत की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है। अब ये तो सेकंड है, अगर पहला पूछ लेता अब क्या बताओगे? तो भील जनजाति ये पहले नंबर पे आएगी, गोंड दूसरे पे आ जाएगी, ठीक है। ये 2011 की जनगणना के अनुसार है, ठीक है। 21 अभी आई नहीं है तो आप अभी गूगल करोगे तो वो ऐसे ही दिखाएगा अप्रॉक्स, ठीक है। ये सब 11 की जनगणना पे एकदम सही आंसर है, इसमें बिल्कुल भी कोई दो राय नहीं है। चलो एक सौ बानवे, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में 10 लाख वाली मिलियन नगरी कितनी है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वायरल क्वेश्चन है, 5 स्टार आने की हद से ज़्यादा संभावना है। कितनी मिलियन सिटीज़ हैं यूपी में? तो यूपी में डायरेक्ट ध्यान रखना 7 मिलियन सिटीज़ है। कितनी है? 7 मिलियन सिटीज़ हैं यूपी में, ठीक है। मतलब 7 मिलियन नहीं, जो मिलियन सिटीज़ होती हैं 10 लाख वाली, उसमें यूपी के 7 शहर हैं, ठीक है। चलो, भारत ने नई राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब अपनाई थी? नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी की बात कर रहा है, न्यू नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी। तो दोस्तों ये अपनाई थी भारत ने सन 2000 में, ठीक है। कब अपनाई थी? सन 2000 में। चलिए एक सौ चौरानवे पे आ जाते हैं। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के अनुसार जन्म दर को वर्ष 2010 तक कम करना है। कितना कम करना भैया? जो बर्थ रेट है हमको 2010 तक कितना कम करना था? तो ये हमको कम करना था 21 प्रति हज़ार, मतलब 21 लोगों को हज़ार में, ठीक है, हज़ार में 21 लोग। बहुत बढ़िया, एक सौ पंचानवे पे आ जाते हैं। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी के तहत तैयार की गई 10 वर्षीय कार्य योजना में निम्नलिखित में से कौन सा बिंदु शामिल नहीं है, ये बताना है, ठीक। चलो, पहला, स्वयं सहायता समूहों के सदस्यों की अधिक भागीदारी, greater involvement of member of self help group, बिल्कुल सही है। मुफ्त और अनिवार्य प्रारंभिक शिक्षा, ये भी बिल्कुल सही है। विवाह और गर्भावस्था का अनिवार्य पंजीकरण, ठीक है ये। टर्मिनल परिवार नियोजन विधियों को अपनाने वाले पुरुषों के लिए विशेष पुरस्कार, ये गलत है दोस्तों, ठीक है, ये गलत हो जाएगा। एक सौ छियानवे देख लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना कौन सा सही है। भारत राष्ट्रीय परिवार नियोजन कार्यक्रम अपनाने वाला विश्व का दूसरा देश है।
कह रहा है भारत राष्ट्रीय परिवार नियोजन कार्यक्रम अपनाने वाला देश का दूसरा देश है, तो ये गलत है दोस्तों, देश का मतलब पहला देश है ये विश्व का दोस्तों जो फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम चलाया है भारत ने। दूसरा, भारत की राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 111 करोड़ की आबादी के साथ 2010 तक प्रजनन क्षमता के प्रतिस्थापन स्तर को प्राप्त करना चाहती थी, तो ये बिल्कुल सही है दोस्तों। प्रजनन क्षमता के प्रतिस्थापन स्तर को प्राप्त करने वाले वाला केरल भारत का पहला राज्य था। Kerala is the first state in India to achieve replacement level of fertility, ये ठीक है, यानी दो और तीन स्टेटमेंट बिल्कुल सही है दोस्तों, ठीक है। चलो एक सौ सत्तानवे पे आ जाते हैं। भारत की राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के अनुसार निम्नलिखित में से किस वर्ष तक जनसंख्या स्थिरीकरण प्राप्त करना हमारा दीर्घकालिक उद्देश्य है, ठीक है, किस वर्ष तक प्राप्त कर लेंगे, तो ये दोस्तों हमने उद्देश्य रखा है 2045 तक। कब तक? 2045 तक का उद्देश्य रखा है हमने। चलिए एक सौ अट्ठानवे, शून्य जनसंख्या वृद्धि प्राप्त करने के लिए प्रति विवाहित युगल अनुमानित प्रतिस्थापन प्रजनन स्तर क्या है दोस्तों, मतलब रिप्लेसमेंट लेवल रिप्रोडक्शन का क्या रखा है सरकार ने, तो दोस्तों ये रखा है 2.1, ठीक है, 2.1 रखा है प्रतिस्थापन प्रजनन स्तर 2.1, ठीक है। चलिए एक सौ निन्यानवे, प्रजनन क्षमता के प्रतिस्थापन स्तर तक पहुंचने के लिए जनसंख्या की कुल प्रजनन दर टोटल फर्टिलिटी रेट क्या होनी चाहिए दोस्तों, टोटल फर्टिलिटी रेट, तो दोस्तों देखिए टोटल फर्टिलिटी रेट होना चाहिए आपका 2.1, कितना होना चाहिए 2.1। चलिए 200 देख लेते हैं। कह रहा नमूना पंजीकरण सर्वेक्षण 2016 के अनुसार भारत के निवास द्वारा कुल प्रजनन दर क्या थी दोस्तों, ठीक है, मतलब जो भारत के निवासी हैं, निवास द्वारा नहीं, भारत के निवासी होना चाहिए। What was the total fertility rate by residents of India as per sample registration of survey, ठीक है, मतलब भारत के लोगों का फर्टिलिटी रेट क्या था जो 2016 में सर्वे आया था, सिंपल सी बात ये समझिए, तो 2.3 था, 2.3, और सरकार रखना चाहती है 2.1, ठीक। चलिए 201 देख लेते हैं। 2001 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल प्रजनन दर क्या है भैया, 2001 की जनगणना के अनुसार, तो ये है 2.4, कितनी है 2.4 है दोस्तों। चलिए भारत में कुल प्रजनन दर सर्वाधिक है, the total fertility rate in India is highest, तो सबसे ज़्यादा फर्टिलिटी रेट कहाँ पे है, तो ये उत्तर प्रदेश में। कहाँ पे सबसे ज़्यादा फर्टिलिटी रेट? उत्तर प्रदेश में। चलिए यदि जन्म और मृत्यु दर समान हो और कोई आंतरिक या बाह्य प्रवास ना हो तो जनसंख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता है, इसे क्या कहते हैं भैया, मतलब समझ लो बर्थ रेट और डेथ रेट दोनों सेम है, birth rate death rate same है, कि दो बच्चे मरे दो जन्म ले गए, तो इंटरनल और एक्सटर्नल माइग्रेशन भी नहीं हो रहा है, ठीक है, तो जो इस तरह का चेंज होगा उसको क्या बोला जाएगा, ये पूछ रहा है आपसे, तो इसको बोला जाएगा स्टेबिलिटी ऑफ पॉपुलेशन। भैया जनसंख्या में स्थिरता है, कुछ हो ही नहीं रहा, ना घट रही है ना बढ़ रही है, ठीक है। चलो 204 पे आ जाते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है भैया कौन सा सही है। शिशु मृत्यु दर में जन्म के एक महीने के भीतर शिशुओं की मृत्यु को शामिल किया जाता है, नहीं, ये नहीं, जन्म के एक महीने के भीतर नहीं शामिल किया जाता है दोस्तों।
एक साल के लिए होता है ये, ठीक है। एक साल में के अंदर बच्चे कितने ख़त्म हो रहे हैं वो देखा जाता है, ठीक। पहली चीज़ यानी ये स्टेटमेंट गलत हो गई। दूसरा, शिशु मृत्यु दर किसी विशेष वर्ष में उस वर्ष के दौरान प्रति सौ जीवित जन्मों में शिशु की संख्या नहीं, हज़ार में देखता है दोस्तों, ठीक है। प्रति वर्ष मतलब हज़ार से कंटेंट करी जाती है इन्फेंट मोर्टेलिटी कि हज़ार बच्चे जन्म लेते हैं उनमें से कितने मरते हैं, सौ नहीं। तो ये दोनों स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, ठीक है। चलिए 205 पे आ जाते हैं। कह रहा है शिशु मृत्यु दर किससे संबंधित है? सिंपल सी चीज़ आपको डेफिनेशन मिल जाएगी यहाँ। प्रत्येक हज़ार जीवित जन्मों में से अपने पहले जन्मदिन से पहले मरने वाले बच्चों की संख्या। देखो कितनी बढ़िया स्टेटमेंट लगी, बेचारे अपना एक जन्मदिन भी नहीं मना पाए, पहला साल भी नहीं हो पाए, बेचारे मर गए। इसको बोलते हैं इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। इन्फेंट मतलब साल भर के भीतर ही बेचारे ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि जो एक साल के अंदर बच्चे ख़त्म हो जाते हैं हज़ार में, उसको काउंट करा जाता है शिशु मृत्यु दर में। बहुत सिंपल सी डेफिनेशन और बहुत ज़रूरी डेफिनेशन है, इंटरव्यूज़ वगैरह में भी काम आएगी आपके। चलो 206 देखते हैं। नागरिक पंजीकरण प्रणाली के तहत भारत में कितने दिनों के भीतर जन्म और मृत्यु की घटनाओं को पंजीकृत करना कानूनी रूप से अनिवार्य है? ये भी बहुत ज़रूरी क्वेश्चन है दोस्तों। बीइंग एन इंडियन ये भी आपको पता भी होनी चाहिए, ये सब बेसिक चीज़ है, ठीक है। तो ये दोस्तों देखिए इक्कीस दिन के अंदर जो सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम है, रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ और डेथ, ये इक्कीस दिन के अंदर क्या होना चाहिए, रजिस्टर हो जाना चाहिए, ठीक है। ये प्रावधान है पूरा इक्कीस दिन के अंदर। निम्नलिखित में से किस राज्य में मृत्यु जनगणना शुरू की गई है? यह भी अच्छा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण भी है, ठीक है। डेथ सेंसस शुरू करा गया है एक तरह से, तो ये कर्नाटक में डेथ सेंसस शुरू हुआ, कहाँ? कर्नाटक में। चलो 2011 जनगणना के अनुसार निम्न में से किस राज्य में शिशु मृत्यु दर सबसे कम थी दोस्तों? तो ये थी दोस्तों केरल में, ठीक है। केरल में शिशु मृत्यु दर सबसे कम थी। चलो 209 देखते हैं। भारत के नगरीय क्षेत्रों में सबसे कम शिशु मृत्यु दर कहाँ पाई गई? तो अभी हमने बताया केरल में पाई गई, ठीक है, केरल में पाई गई। 210 200 निम्नलिखित में से किस राज्य में 2011 में अखिल भारतीय औसत आईएमआर की तुलना में शिशु मृत्यु दर आईएमआर कम था दोस्तों? तो ये है दोस्तों तमिलनाडु में। कहाँ पे? तमिलनाडु में, ठीक है। वही इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट तमिलनाडु में कम है। चलो ग्यारहवीं योजना अवधि के दौरान शिशु मृत्यु दर या इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट को कम करने का लक्ष्य रखा गया था। कितना रखा गया था दोस्तों, सबसे पहले ये बताइए। तो ये रखा गया था दोस्तों 28 प्रति, मतलब जीवित जन्म पे 28 बच्चों का। अब मैं इसी में एक चीज़ और ऐड कर दे रहा हूँ कि इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान का मैं अगर टाइम पीरियड पूछ लूँ तो क्या बताओगे दोस्तों? दोस्तों एक नंबर का क्वेश्चन है, क्या था टाइम पीरियड? 2007 से 2012, याद रखना, ठीक है, ये भी पूछ सकता है आपसे। चलो ठीक है, ये याद रखोगे 2000 मतलब 212 क्वेश्चन देख लेते हैं। 212 क्या कह रहा है? यूनिसेफ की रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक बाल मृत्यु दर है, सबसे ज़्यादा चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट कहाँ पे दोस्तों ज़्यादा? तो ये ओडिशा में दोस्तों, कहाँ पे? ओडिशा में, ठीक है, ओडिशा में। चलिए दो सौ तेरह कह रहा है, आंकड़ों के अनुसार भारत में लड़कों की तुलना में प्रत्येक वर्ष लड़कियों का जन्म अधिक होता है। गलत है ये स्टेटमेंट दोस्तों, अगर लड़कियों का जन्म ज़्यादा होता तो हमारा सेक्स रेशियो ना ज़्यादा हो जाता, तो ये तो गलत हो गया।
कारण, भारत में एक लड़के की मृत्यु दर महिला बच्चे की तुलना में अधिक है, ये सही है। मतलब जो आप देख रहे हो ना, चाइल्ड जो बच्चे मरते हैं उनमें मेल ज़्यादा है, फीमेल कम है, ये इंपॉर्टेंट है और याद भी आपको रखना है। यानी ए असत्य है, आर सत्य है, ठीक है। चलो चौदह देखते हैं। किस भारतीय राज्य में कुपोषण से पीड़ित बच्चों का प्रतिशत सबसे अधिक है दोस्तों? ठीक है, जो कुपोषण से पीड़ित है, बिहार, एमपी, राजस्थान, झारखंड। तो एमपी में दोस्तों कुपोषित बच्चे सबसे ज़्यादा है, मैल न्यूट्रिशन सबसे ज़्यादा है। एसडीजी यहाँ पे अचीव करने में मुझे लगता है बहुत समय लगेगा। दो सौ पंद्रह देख लेते हैं दोस्तों। जीरो हंगर पता है ना कौन सा एसडीजी है, भूल मत जाना, हर साल इधर तीन साल से एसडीजी गोल जरूर पेपर में आ रहे हैं। अभी बनाऊंगा, मैं सोच रहा हूँ एक सेपरेट वीडियो एसडीजी गोल पे बना दूँ। चलो दो सौ पंद्रह, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत चौदह वर्ष से कम आयु है? तो उनतीस प्रतिशत है जनसंख्या, चौदह वर्ष से कम आयु उनतीस प्रतिशत बच्चे हैं, ठीक है। चलो दो सौ सोलह नंबर, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में बीस वर्ष और उससे अधिक आयु वर्ग की जनसंख्या का प्रतिशत क्या है? तो क्या है दोस्तों इसका प्रतिशत? इसका है fifty nine point two nine percent, उनसठ पॉइंट उनतीस परसेंट। हम्म, इसको याद रखना। सत्रह, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में पैंतीस वर्ष से कम आयु की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? पैंतीस से कम आयु का ये पैंसठ प्रतिशत है। कितना है? पैंसठ प्रतिशत, ठीक है। चलो, भारत में वृद्धावस्था निर्भरता अनुपात, ओल्ड एज डिपेंडेंसी रेशियो कितना है वो दोस्तों? ओल्ड एज डिपेंडेंसी रेशियो तो ये है दोस्तों चौदह पॉइंट दो प्रतिशत, चौदह पॉइंट दो प्रतिशत, ठीक है। चलो, भारत की वर्तमान जनसंख्या में पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के व्यक्तियों का अनुमानित प्रतिशत कितना है? पैंसठ साल से ज़्यादा के लोग कितने हमारे दोस्तों भारत में? तो पाँच से छः ही प्रतिशत है, पाँच से छः प्रतिशत है, ठीक है, पाँच से छः प्रतिशत। चलो दो सौ बीस नंबर पे आ जाते हैं। भारत को जनसंख्यांकी लाभांश वाला देश माना जाता है, ठीक है, मतलब डेमोग्राफिक डिविडेंड इंडिया का अच्छा है। क्यों अच्छा है? देखो डेमोग्राफिक डिविडेंड का मतलब होता है यंग एज की पॉपुलेशन ज़्यादा होना, जिससे उस देश को बेनिफिट है कि वो ज़्यादा ग्रोथ करेगी क्योंकि यंग एज ज़्यादा है। पर यहाँ यंग एज के लोग क्या कर रहे हैं आप देख रहे हो ना, लंबा है मैडम लंबा, वो रील्स बनाने लगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें बड़ी समस्या है। चलो, तो डेमोग्राफिक डिविडेंड का मतलब यही है पंद्रह से चौंसठ वाले लोगों की जनसंख्या ज़्यादा होना, मतलब डिविडेंड का मतलब ही होता है ना प्रॉफिट में ये लोग, यंग जनरेशन ज़्यादा है, बशर्ते वो छपरी ना बने। चलो, जनसंख्या पिरामिड में निर्भर जनसंख्या को कौन सा समूह संदर्भित करता है दोस्तों? कौन सा समूह संदर्भित करता है जनसंख्या पिरामिड में निर्भर जनसंख्या को? निर्भर जनसंख्या मैंने अभी ऊपर भी बताई थी, जीरो से चौदह साल के जो बच्चे होते हैं वो निर्भर ही तो होते हैं, है ना, फैमिली पे, समाज पे, सब पे ही दोस्तों। चलो दो सौ बाईस देखते हैं। भारत में निर्भरता अनुपात घट रहा है क्योंकि, क्यों घट रहा है दोस्तों?
क्योंकि पंद्रह से उनसठ वर्ष की जनसंख्या अपेक्षाकृत अधिक है। अब देख लो ना, हम डेमोग्राफिक डिविडेंड में अगर आएँगे तो आपका जो निर्भरता अनुपात है डिपेंडेंसी रेशियो घटेगा। यूपीएससी इसी क्वेश्चन को देखो कैसे घुमा देगा स्टेटमेंट में कि अगर डिपेंडेंसी रेशियो बढ़ेगा, ठीक है, तो आपके डेमोग्राफिक डिविडेंड पे क्या असर पड़ेगा। तो ये यूपीएससी का सवाल है। यूपीपीसीएस सिंपल पूछेगा भैया डिपेंडेंसी रेशियो क्या है ये बताओ, और दूसरा दोस्तों पूछेगा कि आपका ये बता दो कि डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या है, बस वो इतना आपको उलझाएगा नहीं, क्यों माथा पच्ची करूँ कहता है। चलो 223 जनसंख्यांकी लाभांश, ठीक है, यानी डेमोग्राफिक डिविडेंड का पूर्ण लाभ प्राप्त करने के लिए भारत को क्या करना चाहिए दोस्तों, ठीक है, ये दोस्तों बढ़िया एनालिटिकल क्वेश्चन है। कौशल विकास को बढ़ावा देना चाहिए। अब ये नहीं कि भैया रील्स और बनाओ। अधिक सामाजिक सुरक्षा योजनाओं का परिचय, शिशु मृत्यु दर को कम करना, उच्च शिक्षा का निजीकरण। तो स्किल डेवलप करनी चाहिए दोस्तों, क्या करनी चाहिए, स्किल डेवलप। अब रील्स क्या है, आज है कल बंद हो गई, ठीक है, पर आपके अंदर स्किल है तो आप हर काम कर सकते हो, कहीं भी जाके अर्निंग कर सकते हो पूरी दुनिया में, ठीक है। बाकी ये सब रील्स वाले तो पैसा छाप ही रहे हैं आजकल, पर वो टेम्प्रेरी बेसिस है, कोई इज्जत नहीं है उसमें। चलो फिलहाल हम लोग को क्या करना, हम लोग अपने क्वेश्चन पे आते हैं 224 नंबर पे। निम्नलिखित में से ये हो गया ना तेईस, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक अर्थव्यवस्था में जनसंख्या वृद्धि का प्रतिकूल प्रभाव नहीं है? Which of the following is not an adverse effect of population growth in an economy. बढ़िया एनालिटिकल सवाल है दोस्तों, मस्त होके पहले ऑप्शन पढ़ो। कामकाजी आबादी के आकार में वृद्धि, ठीक है। दूसरा, जोत के आकार में कमी, बढ़ती बेरोजगारी, खाद्यान्न के प्रति व्यक्ति उपलब्धता में कमी। कहने का मतलब है increase in size of working population, decrease in size of holding, increase unemployment या reduction in per capita availability of food. तो दोस्तों देखो, अगर आपको क्या करना है, which of the following not an adverse effect, तो देखो इसका कोई इफेक्ट पड़ेगा क्या? अगर साइज वर्किंग पॉपुलेशन का बढ़ेगा तो इकोनॉमी पे उल्टा असर थोड़ी पड़ेगा, वो तो और अच्छा होगा हमारी इकोनॉमी के लिए, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए 225 पे आते हैं। हाल के आंकड़ों के अनुसार भारत में कितने दिव्यांग व्यक्ति आत्मनिर्भर हैं, ठीक है, कितने परसेंट सेल्फ डिपेंडेंट है। वो दिव्यांग है फिर भी आपने देखा होगा आई ए एस हैं, दिव्यांग है फिर भी वो कुछ काम कर रहे हैं, रिक्शा चला रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं ना। हम लोग दो दो हाथ है फिर भी रो रहे हैं, मर रहे हैं, अरे यार ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा, वो लड़ते नहीं। अब देखो ना, एक फीमेल आर्चर है जिसको इस बार अर्जुन पुरस्कार भी मिला है ना, दोनों हाथ नहीं है फिर भी देखो गोल्ड मेडल ले आई। तो कहने का मतलब है जो अपना मेहनत करना चाहता है वो कर लेता है, एक्सक्यूज़ नहीं देता। तो फिलहाल आप ये ध्यान रखो, सेल्फ डिपेंडेंट कितने हैं भैया डिसेबल, दो प्रतिशत मात्र, दो प्रतिशत, कितने, दो प्रतिशत। चलिए 226 देख लेते हैं। भारत के निम्नलिखित धार्मिक धार्मिक समुदायों को उनके जनसंख्या आकार के आरोही क्रम मतलब असेंडिंग ऑर्डर में व्यवस्थित करना है, ठीक है, कर देते हैं दोस्तों। मतलब बौद्ध, ईसाई, जैन, सिख, किसकी पॉपुलेशन ज़्यादा है और किसकी कम, दोस्तों पता होगा ये, आराम से आप बता सकते हो। थोड़ा सा फैक्ट ज़रा एनालिसिस करोगे तो बता दोगे आराम से। बौद्ध, ईसाई, जैन, सिख में सबसे ज़्यादा क्या है? तो सबसे ज़्यादा दोस्तों मतलब सबसे कम असेंडिंग पूछ रहा है ना तो सबसे कम देखो जैन है दोस्तों, ये पता होगा आपको, ठीक है। उसके बाद बौद्ध सबसे कम मिलेगा आपको, फिर आपको सिख, फिर ईसाई, ठीक है। मतलब इसका कहने का मतलब है सी वाला टर्म एकदम सही हो जाएगा, सी वाला एकदम सही। क्यों? असेंडिंग मतलब छोटे से बड़ा पूछ रहा है तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन तो आपको ईसाइयों ही की मिलेगी ना, बाकी और धर्मों की कम मिलेगी। चलो दो सौ सत्ताईस, बौद्धों की सर्वाधिक संख्या पाई जाती कहाँ? ये भी दोस्तों आप आराम से बता ले जाओगे अगर थोड़ा सा रिवाइज करोगे। बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, अरुणाचल, सबसे ज़्यादा बौद्ध कहाँ पाए जाते हैं? महाराष्ट्र में पाए जाते हैं दोस्तों। कहाँ पे? महाराष्ट्र में, ठीक है। चलो दो सौ अट्ठाईस देख लेते हैं। अभी कथन कारण है, केरल में साक्षरता सबसे अधिक है, ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, समझ गया, केरल में साक्षरता दर अधिक है क्योंकि केरल में ईसाइयों का प्रतिशत अधिक है। अरे बाप रे बाप, ये कैसी बदतमीजी है, ऐसा थोड़ी है, ये कारण थोड़ी है। तो ये आर गलत भी है, यानी ए सही हो जाएगा इसका, ठीक है। मतलब कहने का ए सत्य है, आर गलत है, सी सही है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और चलते हैं दो सौ उनतीस नंबर पे। निम्नलिखित भारतीय धार्मिक समुदायों को नीचे दिए गए कूट के अनुसार लिंग अनुपात के अनुसार अवरोही क्रम में बताना, ठीक है, कि सेक्स रेशियो किसका कम से ज़्यादा की तरफ है, ठीक है। थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा ये आपको, पर एग्जामिनर अगर दे दे तो इसलिए इसको भी अपने को आना चाहिए। तो देखो सेक्स रेशियो सबसे कम आपको ईसाई में मिलेगा, उसके बाद बौद्ध में मिलेगा, ठीक है, उसके बाद दोस्तों जैन में मिलेगा और मुसलमान में सेक्स रेशियो आपको सबसे ज़्यादा मिलेगा। कारण आपको पता है क्यों, ठीक है, मुसलमान में क्यों मिलेगा अब मैं ना ही बोलूँ तो मतलब कुछ ना कहें तो अच्छा है, ये चुप ही रहे तो अच्छा है। खैर दोस्तों ये ट्रिक से आप समझ सकते हो, बी हो जाएगा। चलो 230 देख लेते हैं। हाल ही में जारी जनगणना, हाल ही में जारी, ओ बॉय कितने साल हुए, 2011 से संबंधित अतिरिक्त आंकड़ों के अनुसार भारत में किस समुदाय का लिंगानुपात सबसे कम है दोस्तों? बौद्ध, सिख, जैन, मुस्लिम। अब सबसे ज़्यादा किसका है तो पता चल गया आपको, मुस्लिम का है। सबसे कम किसका है दोस्तों? तो सबसे कम सिख का है, ठीक है। कम पूछेगा तो सिख का है, ज़्यादा पूछेगा तो मुस्लिम का है। चलो दो सौ इकतीस देखते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में 2011 की जनगणना के अनुसार 10 लाख से अधिक का शहरी समूह नहीं है दोस्तों, ठीक है। Which one of the following state does not have a million plus urban agglomeration as per 2011 census. आसान है, मस्त क्वेश्चन है, हो जाएगा आराम से। कैसे बताइए दोस्तों अगर आ गया हो तो। अभी ऊपर करा था कि भैया उड़ीसा में कोई भी मिलियन सिटी नहीं है, याद रहना चाहिए। चलो दो सौ बत्तीस, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में जनसंख्या वृद्धि का प्रभाव नहीं है दोस्तों? Which of the following is not an effect of population growth in India. ठीक है, फिर से समझ लो क्वेश्चन, भारत में जनसंख्या वृद्धि का प्रभाव नहीं है। बाढ़ में वृद्धि, प्रदूषण में वृद्धि, खेती योग्य भूमि में कमी, वन्य जीवन में वृद्धि। आसान क्वेश्चन एकदम लड्डू। इंक्रीज इन वाइल्ड लाइफ कहाँ हो रहा है भैया? वाइल्ड लाइफ तो और कमी होती जा रही है, ठीक है, तो ये हो जाएगा। चलो दो सौ तैंतीस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में कुल जनगणना नगरों की संख्या है, ठीक है, भारत में जो सेंसस टाउन्स है वो कितने हैं? तो दोस्तों भारत में सेंसस टाउन है three eight nine four, three eight nine four, three eight nine four, important है, कोई नंबर की तरह याद रख लो, थ्री एट नाइन फोर। चलो।
2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत कितना है भैया? इम्पॉर्टेंट कि भैया अर्बन पॉपुलेशन कितनी है, तो अर्बन पॉपुलेशन है इकतीस पॉइंट सोलह प्रतिशत, इकतीस पॉइंट सोलह प्रतिशत। चलो दो सौ पैंतीस, जनसंख्या के अनुसार नगरों का निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? According to the population which of the following sequence of cities is correct? Bombay, Kolkata, Delhi, Madras, Kolkata, Bombay, Delhi, Madras, या दिल्ली, कोलकाता, मद्रास, बॉम्बे, या दिल्ली, मद्रास, बॉम्बे, कोलकाता। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, पता है मुझे बॉम्बे में है सबसे ज़्यादा, ये तो मुझे पता थी, एक ही ऑप्शन दिखा तो मैंने ठोक दिया इसको पकड़ के। ठीक है, हो जाएगा बॉम्बे, कोलकाता, दिल्ली, मद्रास। चलो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में शहरों में रहने वालों की संख्या लगभग कितनी है दोस्तों? कितने लोग अभी भी शहर मतलब शहर में रहते हैं, कितने लोग? तो सैंतीस करोड़, बाकी आधे से ज़्यादा देख रहे हो अभी तक गाँव में ही रहते हैं। ठीक है, तो कितना हो जाएगा आपका? सैंतीस करोड़ हो जाएगा। चलिए चलते हैं हम लोग दो सौ सैंतीस की तरफ। भारत की शहरी आबादी का एक चौथाई से अधिक किन दो राज्यों में निवास करता है? ठीक है, मतलब one fourth of India's population live in two states. ठीक है, one fourth of India urban population सिर्फ दो राज्यों में ही मिल जाएगी आपको। तो ये दोस्तों आपको मिल जाएगी सबसे पहले महाराष्ट्र और दूसरी उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश, क्योंकि यहाँ पे ही जनसंख्या यही दो हैं देश में जो टॉप पे हैं जनसंख्या के मामले में। चलो दो सौ अड़तीस पे आते हैं। भारत में सबसे कम नगरीय जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है दोस्तों? तो सबसे कम नगरीय जनसंख्या सिक्किम में है। ठीक है, अभी मोस्टली सभी रूरल ही समझो इनको, तो सिक्किम हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दो सौ उनतालीस की तरफ। भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनकी शहरी आबादी के अवरोही क्रम में सेट करना है। अवरोही मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट करना है, बड़े से छोटे की तरफ सेट कर देना है, कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि हम करेंगे। चलो तो अवरोही क्रम आपको पता है सबसे ज़्यादा भैया महाराष्ट्र की है, फिर तमिलनाडु की है, फिर पश्चिम बंगाल, फिर उत्तर प्रदेश, अभी ऊपर करा था, है ना। महाराष्ट्र, तमिल महाराष्ट्र हो गया आपका, फिर हो गया आपका कौन, तमिलनाडु, फिर आपका उत्तर प्रदेश, फिर पश्चिम बंगाल। ईजी है, कोई दिक्कत ऐसी इसमें नहीं होगी। चलो आगे बढ़ते हैं और चलते हैं हम लोग चालीस नंबर पे। भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनके शहरी आबादी के अनुसार आरोही क्रम में मतलब असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। शहरी आबादी मतलब अर्बन पॉपुलेशन में अरुणाचल, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम। तो दोस्तों अभी आपको एक चीज़ पता चली कि सर आपने एक चीज़ बताई, सिक्किम प्योरली कैसा है, रूरल है, ठीक है, यानी ये सिक्किम तो तीन जगह दिख रहा है हमको। उसके बाद दोस्तों, उसके बाद हो जाएगा आपका, अगर देखा जाए तो अरुणाचल प्रदेश, फिर आएगा नागालैंड, फिर आएगा मिजोरम, यानी बी हो जाएगा इसका सही, ठीक है। सिक्किम होगा, फिर अरुणाचल प्रदेश होगा, उसके बाद नागालैंड होगा, फिर मिजोरम होगा, ठीक है। यानी कहने का मतलब है सबसे कम जो अर्बन पॉपुलेशन है वो मिजोरम में है। सबसे कम अर्बन पॉपुलेशन नहीं, सबसे कम क्यों, सबसे ज़्यादा अर्बन पॉपुलेशन, क्योंकि असेंडिंग है ना, सबसे ज़्यादा अर्बन पॉपुलेशन मिजोरम में है, ठीक है, क्योंकि साक्षरता भी यहाँ अच्छी खासी है, और सबसे कम सिक्किम में हो जाएगी। चलो दो सौ इकतालीस नंबर पे आ जाते हैं, ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो गए अब। दो सौ इकतालीस क्या कह रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है ये बताना है। महाराष्ट्र भारत का सबसे शहरीकृत राज्य है, Maharashtra is the most urbanised state of India, तो ये गलत है दोस्तों।
क्योंकि यहाँ अगर तमिलनाडु होता तो सही हो जाता है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश भारत का सबसे कम शहरीकृत राज्य है, ये दोस्तों बिल्कुल सही है। हिमाचल प्रदेश जो है भारत का सबसे कम शहरीकृत राज्य है, ये बिल्कुल सही है। चलो 242 पे आ जाते हैं। भारत की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है? मतलब अर्बन पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है, तो ये अभी हम लोगों ने करा था। इन ऑप्शन में तो गोवा हो जाएगा, कंप्लीटली अर्बन ही है टोटल पूरा, ठीक है। अर्बन पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है इन ऑप्शंस में, महाराष्ट्र, गोवा, तमिलनाडु, मिजोरम में। और दोस्तों एक चीज़ और ध्यान रखना, ये परसेंटेज की बात कर रहा है, परसेंटेज वाइज की बात कर रहा है। भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य है, तो अभी बताया आपको सबसे ज़्यादा नगरीकृत राज्य तमिलनाडु। कौन सा है दोस्तों? तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा नगरीकृत। और परसेंटेज वाइज पूछेगा तो गोवा, दोनों अलग बातें हैं, ठीक है। परसेंटेज वाइज पूछेगा तो गोवा, ऐसे पूछेगा ओवरऑल तो आपका तमिलनाडु। चलो भैया 244 पे आ जाते हैं। 244 क्या कह रहे हैं? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य कौन सा है? तो अभी बताया तमिलनाडु। कौन सा हो गया? तमिलनाडु, याद हो गया होगा अब तक। भारत में सर्वाधिक नगरीकृत दो राज्य कौन से भैया? सर्वाधिक, अब इसमें देखो तमिलनाडु है पर महाराष्ट्र नहीं है, उत्तर प्रदेश महाराष्ट्र नहीं, गुजरात और कर्नाटका नहीं, गोवा और मिजोरम हो जाएगा, ठीक है। गोवा और मिजोरम, गोवा और मिजोरम हो जाएगा, ठीक है। कोई समस्या, कोई परेशानी? चलिए दोस्तों 240 कह रहा है निम्नलिखित राज्यों को 2011 की जनगणना के अनुसार शहरीकरण के अवरोही क्रम, मतलब ज़्यादा से कम में सेट करना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों सबसे ज़्यादा शहरीकरण अभी बताया तमिलनाडु हो जाएगा, और तमिलनाडु दिख रहा है सिर्फ आपको किसमें दिख रहा है? डी में। तमिलनाडु हो गया, फिर आपका केरल हो गया, फिर मिजोरम, फिर गोवा। नहीं नहीं, तमिलनाडु ये ऑप्शन तो सही नहीं बैठ रहा है। इसके हिसाब से दोस्तों ये होना चाहिए, गोवा, तमिलनाडु, केरल, मिजोरम, ठीक है, ये बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी सी होना चाहिए, डी नहीं। चलो सैंतालीस देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सर्वाधिक शहरीकृत राज्य है, ठीक है। Which of the following is the most urbanised state of India. सबसे ज़्यादा तो कन्फ्यूजन आपको यहीं हो गई होगी। तो दोस्तों पूरे भारत में सबसे ज़्यादा अर्बनाइज स्टेट गोवा है, ठीक है, गोवा हो जाएगा, ठीक है। और ओवरऑल परसेंटेज वाइज गोवा है, ऐसे तमिलनाडु मान लोगे आप। तो 2011 सेंसस से आप एक चीज़ मानो गोवा ही हो जाएगा, ठीक है। गोवा सबसे अर्बनाइज्ड है और उसके बाद तमिलनाडु हो जाएगा, ठीक है। चलो 248 देखते हैं, भारत के तीन सर्वाधिक शहरीकृत राज्य के सही क्रम क्या है? फिर से वही आ गया, देखो शहरीकृत राज्य, तो ये इंपॉर्टेंट बन सकता है आपके लिए। तो देखो तमिलनाडु आता है ना, तमिलनाडु हो गया, महाराष्ट्र, गुजरात। अगर गोवा आता तो यहाँ गोवा चूज़ कर लिया जाता। इंपॉर्टेंट है, आसान भी है, कुछ ऐसा नहीं। चलो सही अवरोही क्रम में भारत के तीन सर्वाधिक शहरीकृत राज्य, फिर से वही पूछ रहा है। अब यहाँ देखो कहीं अवरोही क्रम का मतलब तो समझ ही गए होंगे, डिसेंडिंग ऑर्डर। डिसेंडिंग ऑर्डर क्या होता है? मतलब ज़्यादा से कम में, ज़्यादा से कम की तरफ। तो बताइए आराम से आप कर सकते हो इसको। महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक, डिसेंडिंग ऑर्डर ये हो गया आपका, ठीक है। महाराष्ट्र में ज़्यादा है, फिर गुजरात में कम है, उससे कम कर्नाटक में, क्योंकि तमिलनाडु में तो सबसे ज़्यादा हो जाएगी।
निम्नलिखित भारतीय राज्यों को शहरीकरण की दृष्टि से अवरोही क्रम में मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट करना है। फिर से वही आ गया, अवरोही मतलब सबसे कम। तो दोस्तों देखिए, सबसे ज़्यादा शहरीकरण कहाँ है इन ऑप्शन में से, अब तो बता दो, कम से कम पता चल गया होगा। सबसे ज़्यादा शहरीकरण कहाँ मिलेगा आपको? तमिलनाडु में मिलेगा, तमिलनाडु दिख रहा है दो यहाँ पे, तो सबसे ज़्यादा तमिलनाडु में और सबसे कम पश्चिम बंगाल। ठीक है, चलिए दो सौ इक्यावन, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित भू आबद्ध राज्यों में से किसमें शहरी जनसंख्या का प्रतिशत सबसे अधिक है? अब इनमें से सबसे ज़्यादा शहरी पॉपुलेशन कहाँ मिलेगी? तो दोस्तों पंजाब में मिलेगी। कहाँ मिलेगी? पंजाब में। चलो फिर से दोस्तों वही 2011 की जनगणना के अनुसार शहरीकरण के अवरोही क्रम मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में बताना है, तो आराम से बता सकते हो। बताइए, अब ये वाला आप ट्राई कर सकते हो मुझे लगता है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा दोस्तों महाराष्ट्र की है और महाराष्ट्र तीन पे सिर्फ एक, तो ये हो गया महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, गुजरात। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये शहरीकरण क्वेश्चन फंस सकता है आपके एग्जाम में। चलो दो सौ तिरपन, दो हज़ार ग्यारह की गणना गणना के अनुसार किस राज्य में शहरीकरण का स्तर निम्नतम है? तो आंध्रा, हरियाणा, मिजोरम, पश्चिम बंगाल, इसमें से सबसे कम शहरीकरण पश्चिम बंगाल में। दोस्तों ये दिक्कत कर रहा हो अगर क्वेश्चन याद करने में तो एक बार सेंसस का वीडियो पड़ा है, देख डालो, पर ये इतना रट लोगे तो हो ही जाएगा। ठीक है, बार बार रिपीट हो रहे हैं, देख रहे हो क्वेश्चन। चलो दो सौ चौवन, छः बचे मात्र, खत्म हो गया। फिर मस्त आप चाय वाय पियो, खाना वाना खाओ आराम से। चलो जुलाई 2011 की जनगणना के अनुसार फिर से वही शहरी आबादी को अवरोही मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। कितनी बार एक ही चीज़ हो रही है, आराम से आप समझ गए होंगे। इन सब में सबसे ज़्यादा किसका है? तमिलनाडु का शहरीकरण है, उसके बाद केरल का है, उसके बाद महाराष्ट्र, फिर गुजरात, यानी ऑप्शन ए हो जाएगा। चलो भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक का शहरी घनत्व सबसे अधिक है? हाईएस्ट अर्बन डेंसिटी है दोस्तों, तो हाईएस्ट अर्बन डेंसिटी पश्चिम बंगाल में इन ऑप्शनों में से। डेंसिटी की बात करें ना, अर्बन डेंसिटी, क्योंकि भैया शहरीकरण इतना है नहीं, जो है भी वो थोड़ी जगह पे, तो अर्बन डेंसिटी वहाँ ज़्यादा है पश्चिम बंगाल में। ठीक है, याद रखना इसको। चलो दो सौ छप्पन देख लेते हैं। दो सौ छप्पन क्या कह रहा है? दो सौ छप्पन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में 2011 की जनगणना के अनुसार शहरीकरण का स्तर शहरी आबादी का परसेंटेज के स्तर पर सबसे कम है? तो अभी हम लोगों ने देखा ये बिहार हो जाएगा। ठीक है, मतलब शहरीकरण है ही नहीं, नाम मात्र का भी नहीं है। बिहार में बड़े बुरे हाल कहते हैं दो हज़ार ग्यारह के हिसाब से, अब तो डेवलप हो गया काफ़ी उस हिसाब से, पर फिर भी पिछड़ा बहुत है, यूपी से तो काफ़ी पीछे हो गया। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में शहरी जनसंख्या का न्यूनतम प्रतिशत दर्ज किया गया है? ठीक है, शहरी जनसंख्या का न्यूनतम प्रतिशत कहाँ दर्ज किया गया है? तो ये दिया गया है हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, हिमाचल प्रदेश में शहरी जनसंख्या सबसे कम हो जाएगी। दो सौ अट्ठावन, निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से कौन सा सबसे कम शहरीकृत है? ये बहुत दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। सबसे कम अर्बनाइज कौन है इनमें से? Andaman and Nicobar, Andaman and Nicobar. ठीक है, फिर से वही बताना है भैया, अवरोही क्रम में शहरीकरण के स्तर को सेट करना है। केंद्र शासित प्रदेश है सब, ज़्यादा शहरीकरण कहाँ है और कम शहरीकरण कहाँ है। तो दोस्तों एक चीज़ तो आप सभी को पता होगी कि चंडीगढ़ भैया शहरीकरण अच्छा खासा है। और भैया एक तो नाम और जुड़ा है यहाँ, दिल्ली। अब ये भी कोई बताने की ज़रूरत है कि दिल्ली में शहरीकरण कितना है, तो दो पहले नंबर पे तो दिल्ली आएगा, और दिल्ली दिया है बी और सी में, यानी ये दो तो कट गए। दिल्ली के बाद आएगा चंडीगढ़, तो यानी ये ऑप्शन हो गया, ठीक है। दिल्ली, चंडीगढ़, फिर आपका लक्षद्वीप, फिर दमन और दीव। चलो भैया दी एंड हो गया आखिर फाइनली 260 क्वेश्चन खत्म हो गया। चलो चलो। निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश में 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम गांव हैं? तो इनमें से सबसे कम गांव किस केंद्र शासित प्रदेश में है? तो यह है दमन और दीव में। कहाँ है? दमन और दीव में सबसे कम विलेजेस हैं, ठीक है। तो ये हो गया दी एंड। कैसा लगा वीडियो कमेंट में बताइए भैया, कुछ कमेंट और बटन लाइक एक बार दबा दिया करो। चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब सोचो ये मैंने तुरंत तुरंत अभी आई है, तुरंत मैंने सोचा इसको आपको दे देता हूँ तुरंत रिकॉर्ड करके। आज बहुत सारे वीडियो दिए, थक गया हूँ मैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।